Hello students, myself B L Chaudhary, senior botany faculty CLC Sikar. हम आपसे डिस्कस कर रहे थे कि भाई कोविड नाइन्टीन महामारी, जो वैश्विक महामारी के संकटकाल में CLC आपके साथ है, तो NEET के जो प्रीवियस ईयर्स के जो क्वेश्चंस हैं NEET एग्जाम में जो आए हैं आपके मेडिकल एग्जाम में, तो उन सब का Solution CLC प्रोवाइड कर रही है, जिसमें फिजिक्स का कंप्लीट हो चुका है और हमारे ऐप भी और यूट्यूब पे बिल्कुल अपलोड भी हो चुका है। और उसके बाद अब केमिस्ट्री और BIOLOGY, तो BIOLOGY में दो पार्ट है, जूलॉजी एंड बॉटनी। बॉटनी में फर्स्ट टॉपिक था सेल BIOLOGY जो डिस्कस हो चुका है, और उसमें आपको ये भी सीखने को मिला कि सेल में ज़्यादा क्वेश्चन कहाँ से, जैसे प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनाइजेशन से क्वेश्चन आते हैं, जैसे एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में ई आर जी बी से हर साल एक दो क्वेश्चन आते हैं। तो वैसे नेक्स्ट टॉपिक है Plant Diversity, जो बहुत ही अच्छा स्कोरिंग टॉपिक है। सात से आठ क्वेश्चन एवरेज हर साल इस टॉपिक से क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं। और अब फुली एनसीईआरटी बेस्ड है, तो मैं आपको बिल्कुल क्वेश्चन का Solution के साथ क्वेश्चंस कहाँ कहाँ से ज़्यादा अराइज हो रहे हैं, कैसे अराइज हो रहे हैं, वो भी आपको हम सिखाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं टॉपिक सेकंड जो Plant Diversity है, और question number 84। Question number 84, besides paddy field, cyanobacteria are also found inside vegetative part of, कि जो नील हरित शैवाल होता है, बीजी होता है, पैडी फील्ड राइस फील्ड है, धान के खेतों के, के अलावा किसके कायिक भाग के अंदर भी पाए जा सकते हैं। तो स्टूडेंट्स मैं आपको बताना चाहता हूं कि पैडी फील्ड में एक्वेटिक कंडीशन होती है और एक्वेटिक फर्न एजोला जो स्मॉलेस्ट फर्न है, तो एजोला की लीव्स में Anabaena azollae symbiotic association show करता है। तो वैसे ही अदर प्लांट के किस प्लांट के वेजिटेटिव पार्ट में ये सिम्बायोटिक एसोसिएशन शो करेगा। तो देखो मैं बताना चाहता हूं कि जो साइकस प्लांट होता है, साइकस, साइकस का जो मेन रूट सिस्टम होता है टैप रूट सिस्टम, और उसके बाद साइकस में स्पेशलाइज्ड रूट होती है जिनको आप कहते हो कोरेलोइड रूट्स, और कोलेरो, कोरेलो, कोरेलोइड रूट्स में Nostoc Anabaena, specially Anabaena, Anabaena cycadei का सिम्बायोटिक एसोसिएशन होता है, और ये भी एन टू फिक्सेशन के लिए रेस्पॉन्सिबल है। तो इस क्वेश्चन के according the answer will be 4। Next question number 85, question number 85, pigment containing membranes extension in some cyanobacteria are. Cyanobacteria में कुछ झिल्लीदार प्रसार वाले वर्णक क्या हैं? तो स्टूडेंट्स मैं आपको बताना चाहते हैं कि prokaryotes mostly heterotrophic nutrition show करते हैं। प्रोकैरियोट्स में कुछ हैं जो ऑटोट्रोपिक बैक्टीरिया भी, फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया और साइनोबैक्टीरिया कंप्लीटली फोटोसिंथेटिक ग्रुप है, लेकिन प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स एब्सेंट होते हैं। अब वहां पर पिगमेंट ऑर्गेनाइजेशन कहां प्रेजेंट होगा?
तो जो साइनोबैक्टीरिया है, जो बीजीए की सेल है, उसमें थाइलेकोइड, लेमिलिया थाइलेकोइड पार्ट होता है और वो मेम्ब्रेनस एक्सटेंशन है जहां स्कैटर्ड पिगमेंट पाए जाते हैं जिनको आप कहते हो क्रोमेटोफोर। तो according this question answer will be second. Question भी अपना था pigment containing membrane extension in some cyanobacteria. Pneumatophore आप जानते हो तो श्वसन मूल है, हेटेरोसिस्ट तो आप जानते हो एंटू फिक्सेशन के लिए बीजीए में होती है, और बेसल बॉडीज ये तो फ्लैजिला का पार्ट है। तो according this question answer will be second. Next question number 86, question number 86 है, question number 86, which of the following are likely to be present in deep sea water? निम्नलिखित में से किसकी गहरे समुद्र के जल में पाए जाने की संभावना है? तो स्टूडेंट्स यहां पर आपसे पूछा गया है कि डीप सी वाटर में किसका प्रेजेंस पॉसिबल है। ऑप्शन है ब्लू ग्रीन एल्गी, ये तो फोटोसिंथेटिक है तो पॉसिबल ही नहीं है, और सेप्रोफाइटिक फंजाई कुछ पॉसिबिलिटी है, और आर्कियोबैक्टीरिया, you bacteria. But सबसे इंपॉर्टेंट आंसर यहां पर होगा आर्कियोबैक्टीरिया, क्योंकि मोस्ट एक्सट्रीम कंडीशन में आर्कियोबैक्टीरिया सर्वाइव कर सकता है। तो बहुत ज्यादा डीप सी वाटर में, और इसमें स्पेशलाइज सेल वॉल और मेम्ब्रेन का कंपोजिशन होता है, जिसे उतने प्रेशर को भी उस प्रेशर में भी ये सर्वाइव कर सकता है। तो according this question answer will be third. Next question number 87। तो स्टूडेंट देखिए question number 87, which of the following is not a correct statement. या नीचे जो स्टेटमेंट दिए गए इनमें से कौन सा सही नहीं है, मतलब इनकरेक्ट है। तो फर्स्ट ऑप्शन है a museum has collection of photograph of plant and animal. तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है, क्योंकि म्यूजियम में प्लांट और एनिमल के जो डेड प्लांट, डेड एनिमल और प्लांट स्पेसिमेन को प्रिजर्व Solution में रखा जाता है, कंटेनर और जार में। तो यहाँ फोटोग्राफ थोड़ी लगाए जाते हैं। तो स्टेटमेंट क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। तो आंसर तो फर्स्ट हो गया, आंसर will be first. लेकिन अपन बाकी के भी सारे चेक करेंगे। Key is a taxonomic aid for identification of specimen, correct statement है। Herbarium, herbarium house dried, pressured and preserved plant specimen, पादपालय में सूक्ष्म प्रेस किए गए प्रेषित पादप नमूने होते हैं, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Botanical garden have collection of living plant for reference, यानी आइडेंटिफिकेशन, Classification, तो ये भी करेक्ट है। तो according this question answer will be first.
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 88, तो स्टूडेंट ध्यान दें, isogamous condition with non flagellated gametes is found in, सब युग्मक अवस्था के साथ अकशाभिकी युग्मक किसमें पाए जाते हैं? तो स्टूडेंट मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो सिनगेमी होती है, सिनगेमी का मीन होता है fusion of gametes, fusion of two gametes, male and female, तो फ्यूजन ऑफ गैमेट्स। अब ये सिनगेमी थ्री टाइप की होती है। फर्स्ट आइसोगेमी, आइसोगेमी का मीन होता है कि both male and female gamete are similar in size, दोनों साइज में सिमिलर होंगे। बट ये आइसोगेमी टू टाइप की होती है स्टूडेंट, नॉन फ्लैजिलेटेड कि अगर फ्लैजिल एब्सेंट होगा तो दोनों ही गैमेट पे एब्सेंट होगा, non flagellated isogamy. Non flagellated isogamy का नॉन फ्लैजिलेटेड आइसोगेमी ये होगा। फ्लैजिलेटेड आइसोगेमी अगर फ्लैजिला है तो सेम साइज के होंगे और दोनों पे ही, दोनों गैमेट्स पे ही फ्लैजिला होंगे, तो ये फ्लैजिलेटेड आइसोगेमी। अब नॉन फ्लैजिलेटेड आइसोगेमी होती है स्पायरोगायरा में और फ्लैजिलेटेड आइसोगेमी है क्लेमोडोनास की स्पीसीज में। उसके बाद सेकंड टाइप है सिनगेमी का एनाइसोगेमी। एनाइसोगेमी में स्टूडेंट्स अपन बात करते हैं कि एनाइसोगेमी में one is small and second is large, तो स्मॉल और लार्ज का फ्यूजन होता है। अब वो फ्लैजिलेटेड में भी फ्लैजिलेटेड भी पॉसिबल है। और ऊगेमी में थर्ड आपका जो एडवांस सिनगेमी है वो है ऊगेमी। तो ऊगेमी में जो एडवांस सिनगेमी है ऊगेमी, ऊगेमी में, uh, one is small and motile, male gamete is small and motile and female gamete is large and non motile. तो अकॉर्डिंग this question अब पूछा गया isogamous condition with non flagellated gametes is found in, तो here non flagellated isogamy in spirogyra, तो आंसर will be 4। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और यहां से आप जानते हैं कि भी जो आइसोगेमी, एनाइसोगेमी, ऊगेमी की टर्म्स बहुत बार एग्जाम में ये क्वेश्चन आया है, तो इसको बड़ा ध्यान से सारे कंसेप्ट आप क्लियर कर लें। Next question number 89, monoecious plant of Chara show occurrence of, उभयलिंगाश्री पादप कारा किसके होने को दर्शाता है? तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि कारा ग्रीन एल्गी में आता है और एक्सेप्शनली ये फिलामेंटस ब्रांच्ड एल्गी वरना ग्रीन एल्गी या तो unicellular form, colonial form, filamentous unbranch और मोस्टली फिलामेंटस अनब्रांच ही होते हैं, यूलोथ्रिक्स बाकी फिलामेंटस ब्रांच्ड है। और कारा में दोनों सेक्स ऑर्गन सेम प्लांट पे होते हैं, मेल और फीमेल, तो ये मोनोसियस प्लांट है। लेकिन आपको बताना चाहता हूं कि कारा के अंदर दोनों सेक्स ऑर्गन, तो कारा का ये जो थैलस होता है उसमें यहाँ आप समझ पा रहे हैं कि भी जो कारा के अंदर यहाँ जो दोनों सेक्स ऑर्गन, तो ये तो आपका होता है उगोनियम, उगोनियम, और ये राउंडेड आपका होता है एंथ्रीडियम। तो ये अपर साइड आपका उगोनियम होता है और लोअर साइड एंथ्रीडियम होता है। ये फीमेल और ये मेल। इसको अपन ग्लोब्यूल भी कहते हैं, ग्लोब्यूल, और उसको अपन न्यूक्यूल भी कहते हैं। तो ग्लोब्यूल और न्यूक्यूल, ये कंडीशन होती है। और NEET एग्जाम में ये क्वेश्चन, अ, एक बार फिर रिपीट भी हुआ है, अ, इसके सेक्स ऑर्गन लेकर। और ये ट्वेल्थ एनसीईआरटी के फर्स्ट चैप्टर में इसका जो डायग्राम दे रखा है, कारा का सेक्स ऑर्गन को शो करते हुए न्यू एनसीईआरटी में लेबलिंग के साथ दे रखा है। तो according this question, upper antheridium and lower oogonium on the same plant, तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया, अपर एंथ्रीडियम नहीं होता है। Upper oogonium and lower antheridium on the same plant, 100% correct answer है, अपर उगोनियम और लोअर एंथ्रीडियम। क्लियर? तो ये करेक्ट स्टेटमेंट है। और antheridiopore and archegoniophore on the same plant, ये पॉसिबल नहीं कि ब्रायोफाइट का कैरेक्टर है। Clear? Stamen and carpel on the same plant possible ही नहीं है, एल्गी में स्टेमन कार्पल यानी फ्लावर का कोई, अ, पॉसिबिलिटी नहीं होती है। यस, तो according this question answer will be second. Next question number 90, five kingdom system of classification suggested by R H Whittaker is not based on. आप अच्छे से जानते हैं स्टूडेंट्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट Classification से मोस्ट रिसेंट और एडवांस Classification आर एच विटेकर का, जिसने अर्थ के सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म को, ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म को फाइव किंगडम में क्लासिफाई किया और इसके लिए उन्होंने फाइव क्राइटेरिया यूज किए, यानी five character based the five kingdom classification. और सबसे एडवांस है, मोस्ट एडवांस, रिसेंट और फाइलोजेनेटिक, और इसके अकॉर्डिंग ही पूरे लिविंग ऑर्गेनिज्म को, ऑल प्रोकैरियोट्स को मोनेरा में, यूनिसेलुलर यूकैरियोट को प्रोटिस्टा में, उसके बाद आप जानते हो कि फंजाई भी रिमूव्ड हुए और प्लांटी और एनिमेलिया। तो फाइव किंगडम Classification में फाइव बेसिस थे। फर्स्ट बेसिस आपका जो है फाइव किंगडम Classification का जो फर्स्ट बेसिस है वो फर्स्ट बेसिस था type of cell, type of cell. तो अर्थ पे दो ही टाइप की सेल है, प्रोकैरियोटिक सेल और यूकैरियोटिक सेल। क्लियर? तो टाइप ऑफ सेल के बेसिस पे फर्स्ट किंगडम सेपरेट हो गया मोनेरा। ऑल प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनाइजेशन के जो ऑर्गेनिज्म है वो मोनेरा के अंदर रिसेंबल होंगे, तो टाइप ऑफ सेल। सेकंड आपका था thallus organisation, thallus organisation, thallus organisation. Clear? या अपन कह सकते हैं कि complex of body, complexity of body organisation, complexity of body organisation.
Complexity of body organisation. Third जो सबसे इंपॉर्टेंट था mode of nutrition, mode of nutrition, ये सबसे मेन क्राइटेरिया है। ये भी अच्छा क्वेश्चन आता है कि सो सबसे इंपॉर्टेंट और main criteria mode of nutrition, कि according this criteria fungi were removed from Plantae in five kingdom classification on the basis of mode of nutrition. ये सबसे Best था क्योंकि फंजाई एब्जॉर्प्टिव ऑस्मोट्रॉप्स होते हैं, एब्जॉर्प्टिव न्यूट्रिशन शो करते हैं, हेटेरोट्रॉफ है बट एब्जॉर्प्टिव न्यूट्रिशन शो करते हैं। फोर आपका था mode of reproduction, mode of reproduction और ओल्ड एनसीईआरटी के अंदर इकोलॉजिकल बिहेवियर की प्रोड्यूसर, कंज्यूमर, डिकम्पोजर। और फाइव आपका था फाइलोजेनी या फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप, फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप, तो ये आपका फाइव था फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप। तो ये फाइव क्राइटेरिया है फाइव किंगडम Classification के। अब अपन इसके अकॉर्डिंग बात करते हैं कि भाई प्रेजेंस और absence of well defined nucleus, ये थोड़ा सा रिलेट करता है, लेकिन प्रेजेंस और absence of a well defined nucleus ऐसा कोई करेक्टर नहीं है। क्लियर? तो कुछ ऐसे यूनिक्लिएटेड सेल्स भी होती हैं जो <clears throat> आप जानते हैं कि यूकैरियोटिक सेल्स हैं, तो आप समझ रहे हैं कि ये क्राइटेरिया नहीं है। मोड ऑफ रिप्रोडक्शन क्राइटेरिया है, मोड ऑफ न्यूट्रिशन 100% क्राइटेरिया है, कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ बॉडी ऑर्गेनाइजेशन। तो अकॉर्डिंग this question थोड़ा कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन था, लेकिन बहुत अच्छा क्वेश्चन था ए PMT 2014 का, और according this question answer will be first, तो इसका फर्स्ट आंसर होगा। <clears throat> Next question number 91, archaeobacteria differ from eubacteria in, आदि जीवाणु आर्कियोबैक्टीरिया सुजीवाणु you bacteria से किसमें भिन्न है? तो स्टूडेंट ध्यान दिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन था APM 2014 का, क्योंकि जनरली जो अपन को इंफॉर्मेशन दी जाती है वो ये दी जाती है कि archaeobacteria differ from other bacteria eubacteria in cell in cell wall only. Cell wall composition में वो डिफर है, क्योंकि मैं बैक्टीरिया की सेल वॉल पेप्टिडोग्लाइकेन से कंपोज्ड है और आर्कियोबैक्टीरिया की और ज्यादा कॉम्प्लेक्स पॉलीसेकेराइड से है, और आर्कियोबैक्टीरिया बहुत सारे ऐसे कैरेक्टर भी शो करता है यूकैरियोट से रिसेंबल होते हैं। यस, लेकिन स्टूडेंट इस क्वेश्चन का बहुत इंपॉर्टेंट आंसर होता है कि सेल वॉल अब यहाँ ऑप्शन में ही नहीं है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि सेल वॉल में तो डिफर है ही है, मेम्ब्रेन में भी, सेल मेम्ब्रेन में भी, क्योंकि आर्कियोबैक्टीरिया की जो मेम्ब्रेन होती है उसमें लिपिड ब्रांच कंडीशन में होता है, तो lipid molecule branched condition show करते हैं, ब्रांच लिपिड मॉलिक्यूल्स होते हैं, इसलिए वो मेम्ब्रेन में भी डिफर है और बहुत ज्यादा एक्सट्रीम एनवायरनमेंट में, एक्सट्रीम कंडीशन में सर्वाइव कर पाता है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि according this question archaeobacteria differ from eubacteria, तो सेल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर ये हंड्रेड परसेंट करेक्ट है, मोड ऑफ न्यूट्रिशन नहीं हो सकता, सेल सेप नहीं हो सकता, मोड ऑफ रिप्रोडक्शन नहीं हो सकता। According this question answer will be first.
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 92, तो स्टूडेंट ध्यान देना, 92 क्वेश्चन क्या है, which structure perform the function of mitochondria in bacteria. जीवाणु में सूत्रकणिका कार्य कौन निभाता है? आप सेल में भी डिस्कस कर चुके हैं स्टूडेंट्स कि अर्थ पे दो ऑर्गेनिज्म है, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। आपको अच्छे से पता है कि जो प्रोकैरियोटिक सेल है, prokaryotic primitive nucleus, nucleoid genophore, और you, eukaryotic well defined nucleus. इसके अलावा अच्छे से जानते हैं कि प्रोकैरियोटिक सेल में कोई भी मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनिज्म कभी नहीं होगा। आपको पता है अर्थ की हर लिविंग यूकैरियोटिक सेल में रेस्पिरेशन के लिए, चाहे वो प्लांट हो, चाहे एनिमल सेल हो, चाहे फंजाई सेल हो, माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट है। बट प्रोकैरियोटिक सेल में कोई भी membrane bound organism present possible ही नहीं है। मेम्ब्रेनस एक्सटेंशन पॉसिबल है, but membrane bound organism prokaryote में पॉसिबल ही नहीं है, चाहे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो, चाहे गोल्जी बॉडी हो, चाहे लाइसोसोम हो, चाहे माइटोकॉन्ड्रिया हो और चाहे प्लास्टिड हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। अब बैक्टीरिया में भी most of bacteria anaerobic respiration show करते हैं, तो वहां तो कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, बट कुछ बैक्टीरिया जो एरोबिक रेस्पिरेशन भी शो करते हैं। अब एरोबिक रेस्पिरेशन वहां माइटोकॉन्ड्रिया तो है ही नहीं, कैसे शो कर पाएंगे? तो बैक्टीरियल सेल में क्या होता है, प्रोकैरियोटिक बैक्टीरियल सेल में क्या होता है, प्रोकैरियोटिक सेल में क्या होता है, ये आउटर बाउंड्री जो सेल वॉल है बैक्टीरिया की, उसके बाद जो मेम्ब्रेन होती है, ये बैक्टीरिया में मेम्ब्रेन है, उस मेम्ब्रेन के एक्सटेंशन से स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर फॉर्म होती है, that is mesosome, that is mesosome. और इस प्रोकैरियोटिक सेल में क्या होता है, जो रेस्पिरेटरी एंजाइम है, रेस्पिरेटरी जो एंजाइम है वो मेम्ब्रेन से एसोसिएट होते हैं, respiratory enzyme associate with membrane. तो ये मेम्ब्रेन का एक्सटेंशन सरफेस एरिया को इंक्रीज करने के लिए और एंजाइम एक्टिविटीज उनको इंक्रीज करने के लिए, तो ये मीजोसोम एनालॉगस टू माइटोकॉन्ड्रिया और एरोबिक रेस्पिरेशन का जो क्रैब है वो तो साइटोप्लाज्म में होता है, लेकिन जो ईटीएस के लिए ये मीजोसोम यूज होता है। तो आप समझ रहे हैं कि बैक्टीरिया में ऐसी स्ट्रक्चर क्या है, मीजोसोम है। तो अकॉर्डिंग दिस क्वेश्चन भाई न्यूक्लियोइड पॉसिबल नहीं है, राइबोसोम पॉसिबल नहीं है, सेल वॉल, तो मीजोसोम। तो according this question answer will be 4। Next question number 93, anoxygenic photosynthesis is characteristic of, अनोक्सी प्रकाश किसका अभिलक्षण है? तो स्टूडेंट्स आप ध्यान दें कि भाई अनोक्सी प्रकाश संश्लेषण किसका लक्षण है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि first of all photosynthesis bacteria में स्टार्ट हुआ, लेकिन oxy photosynthesis first of all किसने स्टार्ट किया? बीजीए ने। यानी एरोबिक लाइफ को अर्थ पे फर्स्ट टाइम स्टार्ट किसने किया? बीजीए ने, साइनोबैक्टीरिया ने। क्योंकि ऑक्सी फोटोसिंथेसिस उनमें फर्स्ट टाइम, क्योंकि पीएस सेकंड और थाइलेकोइड लेमेली हुई तो पीएस सेकंड आया, और पीएस सेकंड आया तो वाटर का फोटोलाइसिस हुआ और वाटर स्प्लिटिंग कॉम्प्लेक्स फॉर्म हुआ, तो वाटर का फोटोलाइसिस हुआ तो O2 evolve हुई। आप जानते हैं कि कुछ बैक्टीरिया फोटोसिंथेसिस बैक्टीरिया हैं, green sulphur and purple sulphur bacteria, वो नॉन ऑक्सीजनिक फोटोसिंथेसिस शो करते हैं क्योंकि उन बैक्टीरिया के अंदर पीएच सेकंड नहीं था और उन बैक्टीरिया के अंदर थाइलेकोइड, यानी आप समझ रहे हैं कि भाई पीएच सेकंड नहीं था और पीएच सेकंड नहीं था तो वाटर का फोटोलाइसिस नहीं होता, हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप में वाटर यूज नहीं हुआ वहां पर, water is not use as hydrogen electron donor, तो वहां अदर कोई compound just like H two S, hydrogen sulphide ये यूज हुआ, तो वो उन्होंने नॉन ऑक्सीजनिक फोटोसिंथेसिस को शो किया। तो आप समझ पा रहे हैं कि भाई अनॉक्सी प्रकाशन किसका अभिलक्षण है? First Rhodospirillum, second Spirogyra, Chlamydomonas, Ulva. आप समझ सकते हैं कि स्पाइरोगायरा, क्लेमाइडोमोनास, अल्वा ये ग्रीन एल्गी यूकैरियोटिक सेल है, इनमें तो वेल डिफाइंड, आप जानते हो कि well defined membrane bound organelles plastid chloroplast present है, बट आप जानते हो कि रोडोस्पाइरिलम फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया है, रोडोस्पाइरिलम, तो रोडोस्पाइरिलम नॉन एनऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस को शो करेगा। तो according this question answer will be first. Next question number 94, which of the following show coiled RNA strand and capsomere? कुंडलित आरएनए रज्जु और पेटिकांश निम्न कौन दर्शाता है? तो स्टूडेंट आपको पता है कि टोबैको मोजेक वायरस जो होता है, टोबैको मोजेक वायरस में हेलिकली अरेंज इस फॉर्म में आप समझते हैं कि एस एस आर एन ए उसका जेनेटिक मटेरियल होता है इस फॉर्म में, और ये स्पेशली आप समझ पा रहे हैं कि जो कैप्सिड, कैप्सिड यानी कैप्सोमियर और कैप्सोमियर जो आउटर प्रोटीन कोट यानी क्या फॉर्म करते हैं कैप्सिड, क्लियर। तो जो हेलिकली कोइल्ड जो आरएनए है वो किसमें प्रेजेंट है? Tobacco mosaic virus, tobacco mosaic virus, clear. According this question answer will be second. Next question number 95, viruses है, विषाणु में क्या होता है? तो according this question DNA enclosed in protein coat, possible है कि भाई वायरसेस मेनली वायरस की स्ट्रक्चर में दो ही पार्ट होते हैं, pro, outer protein coat capsid और 5 टू 10% जेनेटिक मटेरियल आरएनए और DNA, but not both, either RNA और डीएनए बट not both, दोनों डीएनए आरएनए दोनों एक साथ वायरस में नहीं हो सकती, या तो आरएनए होगा या डीएनए होगा। अब यहाँ पर फर्स्ट स्टेटमेंट दिया कि DNA enclose in protein coat, तो करेक्ट है, पॉसिबिलिटी है। सेकंड आपका है प्रोकैरियोटिक न्यूक्लियस, पॉसिबल ही नहीं क्योंकि सेल ऑर्गेनाइजेशन वायरस रखते ही नहीं, सेल ऑर्गेनाइजेशन प्रेजेंट ही नहीं उनके अंदर, क्लियर। सिंगल क्रोमोसोम ये भी पॉसिबिलिटी नहीं है। और बोथ डीएनए और आरएनए, आप जानते हो कि वायरस, आपने कहा कि वायरस have either DNA और आरएनए not both, दोनों में से कोई एक जेनेटिक मटेरियल हो सकता है। तो according this question answer will be first.
Next question number 96, the motile bacteria are able to move by, गतिमान जीवाणु किसके द्वारा? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसमें तीन स्ट्रक्चर्स आएंगे, तीनों स्ट्रक्चर से अदर अदर जो वे में क्वेश्चन पूछा गया है। और आप जानते हो कि कई वर्षों में NEET में या PMT में अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में क्वेश्चन आया है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो प्रोकैरियोटिक सेल होती है, स्पेशली बैक्टीरियम सेल होती है, बैक्टीरिया सेल, बैक्टीरिया जो सेल होती है आपको अच्छे से पता है कि आउटर जो सेल वॉल है peptidoglycan, sugar amino acid, inside plasma membrane जो प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में सिमिलर होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। अब आप समझ सकते हैं कि प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर वेल डिफाइंड न्यूक्लियस तो प्रेजेंट ही नहीं होता है, न्यूक्लियोइड जीनोफोर होता है, न्यूक्लियोइड जीनोफोर। अब जो बैक्टीरियम सेल होती है उस पर प्रोटोप्लाज्मिक आउटर ग्रोथ होती है, तो यहाँ थ्री प्रोटोप्लाज्मिक आउटर ग्रोथ होती है। फर्स्ट ऑफ ऑल जो एक्सटेंशन होता है इनसाइड से filamentous extension, that is flagella, basal body filaments के स्ट्रक्चर में के पार्ट होते हैं, तो ये आपका हो गया फ्लैजिला। ये फ्लैजिला किसमें हेल्प करता है? मूवमेंट में। क्लियर। इसके अलावा जो स्ट्रक्चर्स हैं, सेकंड स्ट्रक्चर्स है जैसे पिलाई, पाइलिन प्रोटीन, ये भी प्रोटोप्लाज्म आउटर ग्रोथ है, तो ये आपका हो गया पिलाई। और third bristle like structures that is fimbriae, ये फिम्ब्री है, फिम्ब्री। अब फ्लैजिला का फंक्शन है मूवमेंट में, या बैक्टीरिया सेल को जो मोटिलिटी देगा मूवमेंट में ओनली फ्लैजिला हेल्प करेगा। पिलाई किसमें हेल्प करेगा? ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन आता है, कॉन्जुगेशन में, कॉन्जुगेशन में हेल्प करेगा पिलाई। और फिम्ब्री किसमें हेल्प करेगा? फिम्ब्री हेल्प करेगा अटैचमेंट में, होस्ट टिश्यू से, होस्ट टिश्यू से या फिर रॉक से अटैचमेंट में हेल्प करेगी फिम्ब्री। तो आपको मैं बताना चाहता हूं कि भाई फ्लैजिला, पिलाई और मैनी ब्रिस्टल लाइक स्ट्रक्चर फिम्ब्री। अब आपका क्वेश्चन है कि the motile bacteria able to move by, गतिमान जीवाणु किसके द्वारा गति करते हैं? तो बैक्टीरियल सेल पर मूव करने के लिए ओनली एंड ओनली स्ट्रक्चर होती है फ्लैजिला। और if flagella present on bacterium cell then they known as trichous motile, और if flagella absent then atrichous non motile. Clear? तो according this question answer will be second. Fimbriae attachment में हेल्प करती है, पिलाई कॉन्जुगेशन में हेल्प करती है, मूवमेंट में ओनली फ्लैजिला हेल्प करता है, सीलिया प्रोकैरियोटिक सेल में पॉसिबल नहीं है। क्लियर?
Next question number 97, which one of the following show isogamy with non flagellated gametes. मैंने आपसे कहा था कि NEET 2013 में आ गया और 2014 में बाद में रिपीट क्वेश्चन हुआ था। मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो आइसोगेमी होती है उसमें सिमिलर साइज के गैमेट होते हैं मेल और फीमेल। अब दोनों गैमेट फ्लैजिलेटेड भी हो सकते हैं और नॉन फ्लैजिलेटेड भी। फ्लैजिलेटेड क्लैमाइडोमोनास में, नॉन फ्लैजिलेटेड आपके होते हैं किसमें, स्पायरोगायरा में। क्लियर? तो यहां पर वो ये which one of the following show isogamy with non flagellated gametes, निम्न में से कौन अकशाभिक युग्मकों की सहायता से समयुग्मता दर्शाएगा? तो आप समझ रहे हैं कि सार्गसम नहीं, ये तो ब्राउन एल्गी है। एक्टोकार्पस नहीं, एनाइसोगेमी है। यूलोथ्रिक्स नहीं, यहां पर आपका answer, answer will be 4, Spirogyra. Next question number 98, which one of the following fungi contain hallucinogens. निम्न में कौन से कवक हेलोसिनोजन होते हैं? हेलोसिनोजन टॉक्सिक होते हैं, पॉइजनस होते हैं। क्लियर? तो देखो मॉर्केला एस्कुलेंटा, आप जानते हो कि मॉर्केला एस्कुलेंटा ये तो एस्कोमाइटिस रिलेटेड मोरिल बफल जो डिलीशियस है, एडिबल है, खाने योग्य हैं, सुस्वादु, स्वाद में बहुत अच्छे हैं। क्लियर? और एमेनेटा मस, एमेनेटा मस्केरिया ये टोड स्टूल ही है, और आप समझ सकते हैं कि एमेनेटा मस्केरिया जो टॉक्सिक है, पॉइजनस है। और न्यूरोस्पोरा या पॉसिबिलिटी नहीं है, ऑस्ट्रेलिया ये पैरासाइट है। क्लियर? तो according this question answer will be second. Next question number 99, which one of the following is wrong about Chara. Chara के विषय में कौन सा गलत है? स्टूडेंट पहले अपन डिस्कस कर चुके हैं, और मैं आप फिर कहना चाह रहा हूँ ये भी क्वेश्चन रिपीट है, कारा का जो क्वेश्चन है सेक्स ऑर्गन का, और ये ट्वेल्थ एनसीईआरटी फर्स्ट चैप्टर में आपको डायग्राम के बहुत अच्छा बता रखा है। तो आप समझ सकते हैं कारा दोनों सेक्स ऑर्गन एक थैलस पे होते हैं, और अपर आपका उगोनियम होता है न्यूक्यूल, और नीचे आपका राउंडेड एंथ्रीडियम होता है ग्लोब्यूल। तो कारा के विषय में कौन सा गलत है, गलत आपको ढूंढना है। Upper oogonium and lower round antheridium 100% correct statement है। Globule and nucule present on same plant, correct statement है। Upper antheridium and lower oogonium wrong statement हो गया। Globule is male reproductive structure, ये करेक्ट स्टेटमेंट है जो बता चुके हैं अपन आपको। क्लियर? तो अकॉर्डिंग this question आपसे पूछा है कि कौन सा कारा के बारे में रॉन्ग है, तो यहां पर आपका रॉन्ग है upper antheridium and lower oogonium, answer will be third. Clear?
Next question number 100, a location with luxuriant growth of lichen on the trees indicate that the, आप समझ सकते हैं कि लाइकेन वहां ग्रो करेगा जहां पोल्यूशन नहीं होगा, और स्पेशली जो SO2 pollution area, SO2 pollution वाला एरिया है वहां तो लाइकेन कभी भी ग्रो नहीं करेगा, इसलिए इंडिकेटर की तरह भी यूज होता है। क्लियर? तो जो SO2 polluted area वहां तो ग्रो ही नहीं करेगा लाइकेन। क्लियर? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ट्री आर वेरी हेल्थी। भाई a location with luxuriant growth of lichen on the trees indicate that, कि किसी स्थान वृक्षों पर लाइकेन की प्रचुर मात्रा में वृद्धि का क्या संकेत है कि ट्रीज आर वेरी हेल्थी, ऐसा पॉसिबिलिटी ही नहीं है। Trees are heavily infested, possible नहीं है। Location is highly polluted, possible नहीं है, तो ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता। और लोकेशन नॉट पोल्यूटेड, तो according this answer will be 4, क्योंकि जहां पोल्यूशन नहीं होगा वहां लाइकेन बहुत अच्छे से ग्रो करेगा। क्लियर? तो according this answer will be 4। Next question number 101, which of the following is responsible for peat formation? Peat बनाने के लिए कौन सा उत्तरदायी है? तो स्टूडेंट्स आप ध्यान दिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन आया। पीट एक फॉसिल फ्यूल है और पीट एक लोवेस्ट कैटेगरी का कोल है पीट। क्लियर? तो पीट फॉसिल फ्यूल है और लोएस्ट कैटेगरी का कोल है पीट। पहले तो ये आपको बता देना, अब आप ध्यान देना देखो कि जो ब्रायोफाइट्स हैं, ब्रायोफाइट्स का कोई इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस नहीं है, इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस है, है ना। अलॉन्ग विथ लाइकेन आप समझ रहे हैं कि वो प्राइमरी सक्सेशन में या फिर बेर रॉक पे first of all pioneer plants के रूप में वो अर्थ पे आए और जो हायर प्लांट के लिए उन्होंने मार्ग को प्रशस्त किया। क्लियर? हायर प्लांट के लिए कंडीशंस उन्होंने सुटेबल बनाई, तो आप समझ रहे हैं। अब क्या होता है कि जो ब्रायोफाइट्स उसमें एक स्पेसिफिक मॉस है स्पेगनम, उसको अपन पीट मॉस भी बोलते हैं, बोग मॉस भी, कारपेट। वो मार्सी रीजन्स में ग्रो करता है, स्वयं या मार्सी रीजन में। तो मार्स लैंड पे, दलदल पे एक कारपेट की तरह फैल जाता है और कांपता हुआ दिखाई देगा। क्लियर? तो वो जैसे ही उस पर फैल जाएगा तो कुछ अमाउंट उसकी, स्पेशली आप जानते हो कि एनारोबिक कंडीशन वहां पर तो फॉसिलाइज्ड हो जाएगी, यानी आप जानते हो कि डीके, तो सम पार्ट उसका डेथ और डीके में चला जाएगा, तो वो फॉर्म करेगा लोवेस्ट कैटेगरी का जो कोल है पीट, क्योंकि ब्रायोफाइट्स में मैकेनिकल टिश्यू भी नहीं है, वुड भी नहीं है, और plant body root stem leaf में डिफ्रेंशिएट भी नहीं है, वो ओनली थैलस है, तो थोड़ा सा कार्बोनाइज्ड होगा तो लोवेस्ट कैटेगरी का कोल बनेगा पीट, तो वो आपका करता है स्पेगनम। तो मार्केंसिया नहीं होगा, रिक्सिया नहीं होगा, फ्यूनेरिया नहीं होगा, स्पेगनम। तो according this question answer will be 4।
Next question number 102, which of the following micro organism possess large amount of peptidoglycan? कौन इनमें से कौन से सूक्ष्म जीव में पेप्टिडोग्लाइकेन की भारी मात्रा में, तो आप भी समझ सकते हैं, अभी अपने आपने बता दिया कि जो बैक्टीरियल सेल वॉल होती है वो पेप्टिडोग्लाइकेन से कंसिस्ट होती है। पेप्टिडोग्लाइकेन, पेप्टाइड जो एमिनो एसिड, फोर एमिनो एसिड और ग्लाइकेन यानी शुगर। क्लियर? तो जो बैक्टीरिया की सेल वॉल है वो पेप्टिडोग्लाइकेन से कंसिस्ट है। अब आप समझ सकते हैं कि एस सी ग्राम ने बैक्टीरिया के दो स्ट्रेन जो आपको बताया, gram positive gram negative. Gram positive में थिक वॉल होती है अबाउट 20 से 30 नैनोमीटर, और ग्राम सॉरी ग्राम पॉजिटिव में थिक वॉल होती है अबाउट 20 से 30 नैनोमीटर, और ग्राम नेगेटिव में थिन वॉल होती है। तो ग्राम पॉजिटिव में सिंगल लेयर्ड होती है और ग्राम नेगेटिव में बाई लेयर्ड होती है, लिपोपॉलीसैकेराइड अदर कंपोनेंट भी होते हैं। तो ग्राम पॉजिटिव में 70 टू 80% पेप्टिडोग्लाइकन होता है, टोटल जो उसका सेल वॉल है का जो वेट है उसका 70-80% या 70-80% आपका क्या होता है, पेप्टिडोग्लाइकन। तो which of the following micro organism possess large amount of peptidoglycan, इनमें से कौन से सूक्ष्म में पेप्टिडोग्लाइकन भारी मात्रा में होता है? तो answer will be first gram positive, फिर ग्राम नेगेटिव नहीं, एल्गी में पेप्टिडोग्लाइकन पॉसिबल नहीं, फंजाई में होता ही नहीं है, तो कंफ्यूज आपका ये दो में ही था। क्लियर? तो according this question answer will be first. Next question number 103, a broad spectrum antibiotic is effective. एक विस्तृत स्पेक्ट्रम प्रतिजीवी असर, असरकारक होती है। आप भी जानते हो कि नैरो स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक होती है और ब्रॉड स्पेक्ट्रम होती है। तो ब्रॉड स्पेक्ट्रम वेरियस टाइप के माइक्रो ऑर्गेनिज्म पर इफेक्टिव होती है और narrow spectrum specific micro organism पे, स्पेसिफिक माइक्रोब पे ही यूज होती है। तो according this question, in low concentration against all bacterial virus on a variety of micro organism, तो आप according to answer will be third, on a variety of micro organism. Next question number 104, find the odd one, विषम को चुनिए। तो आप ये तो जूलॉजी के अंदर जो डिजीज वाला चैप्टर है वहां पर भी आप अच्छे से पढ़ते हैं कि भाई फाइंड the odd one, विषम को चुनिए, टाइफाइड, मम्प्स, रेबीज, इन्फ्लुएंजा। तो यहाँ पर आप दिमाग रखिए टाइफाइड जो है वो एक बैक्टीरियल डिजीज है, Salmonella typhi. Typhoid bacterial disease, Salmonella typhi जो बैक्टीरियम होता है <coughs> उससे आपकी होती है टाइफाइड। और फिर आपका होता है मम्प्स, ये वायरल डिजीज है, रेबीज वायरल डिजीज है, और इन्फ्लुएंजा भी क्या है, वायरल डिजीज है। तो यहाँ ओड वन मतलब थ्री वायरल डिजीज है और एक सिंगल जो डिजीज है वो बैक्टीरियल डिजीज है। तो according this question answer will be first. Next Question number 105, which statement from the following is true? निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो अब जो दिए गए कथन में आपको सही को ढूंढना है। तो Aristotle is known as father of taxonomy, Aristotle वर्गीकरण के पितामह के तौर पर जाने जाते हैं, गलत स्टेटमेंट है, क्योंकि father of taxonomy Carolus Linnaeus known as father of taxonomy. Clear? और फिर है कि chemotaxonomy based on structure of organism, possibly नहीं। कीमोटैक्सोनॉमी जो केमिकल्स की बात है, एल्कलॉइड्स की बात है। क्लियर? और community is a group of different population, correct statement है। एक स्पेसिफिक एरिया में जो डिफरेंट टाइप की पॉपुलेशन जैसे ए बी सी डी और ये आपस में इंटरेक्ट करती हैं, तो ये बायोटिक कम्युनिटी, इकोलॉजी में आप पढ़ते हैं ना बायोटिक कम्युनिटी, बायोटिक कम्युनिटी यानी all population in a given area interaction and interaction between them, यानी आप जानते हो कि एक एरिया में जितने भी पॉपुलेशन आपस में उनकी जो इंटरेक्शंस हैं वो किसको फॉर्म करती है, बायोटिक कम्युनिटी को फॉर्म करती है। क्लियर? तो आप समझ रहे हैं कि ये ऑप्शन थर्ड करेक्ट है। The concept of species was given by John Ray. Species term John Ray ने दी थी, जो Biological कंसेप्ट जो, अ, 2016 में भी क्वेश्चन है, NEET में बार बार क्वेश्चन है, biological concept of species given by Ernst Mayr. और मेयर ने कहा था कि group of similar approximately similar, group of similar और approximately similar living organism which can interbreed to each other, जो आपस में इंटरब्रीड कर सकें वही Biological स्पीसीज में कंसिडर्ड होगी। क्लियर? तो ये स्टेटमेंट ये भी आपका क्या है, रॉन्ग। तो according this question answer will be third. Clear? Next question number 106, symbiotic nitrogen fixing bacteria belong to genus. तो बेटा ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फिजियोलॉजी से जो आपका एंटोमेटाबॉलिज्म है वहां से भी क्वेश्चन आता है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस अर्थ पे जो एंटोफिक्सेशन की कैपेसिटी होती है वो ओनली प्रोकैरियोट्स में होती है, और वो भी not in all prokaryotes, a few prokaryotes, a few prokaryote, कुछ ही प्रोकैरियोट सेल्स होती हैं जिनमें एंटोफिक्सेशन की कैपेसिटी होती है, उनको आप कहते हो डाइएजोट्रॉप्स। कई क्वेश्चन यहां पर अपन सीखेंगे। अभी जो डाइएजोट्रॉप्स हैं ये या तो कुछ बैक्टीरिया हैं, या तो कुछ बैक्टीरिया हैं, या फिर क्या है, कुछ साइनोबैक्टीरिया, बीजीए साइनोबैक्टीरिया है, बैक्टीरिया या साइनोबैक्टीरिया। क्लियर? अब बैक्टीरिया भी दो फॉर्म में, सिम्बायोटिक फॉर्म और फ्री लिविंग फॉर्म, और साइनोबैक्टीरिया भी सिम्बायोटिक और फ्री लिविंग। क्लियर? अब बैक्टीरिया जो है सिम्बायोटिक फॉर्म में टू टाइप है, सबसे most important rhizobium in legume. तो राइजोबियम जो लेग्यूमिनोसिरम है, आप जानते हैं root nodule of legume plants, rhizobium.
और Frankia non legume plant Frankia जो फिलामेंटस है, इसका बार बार क्वेश्चन, फिलामेंटस बैक्टीरिया कौन है? फ्रैंकिया जो नॉन लेग्यूम, एल्नस और कैजुराइना, एल्नस और कैजुराइना एंजियोस्पर्म से रिलेटेड हैं। क्लियर? तो वो मतलब सिम्बायोटिक लेग्यूम सिम्बायोसिस या राइजोबियम, फ्रैंकिया नॉन लेग्यूम। और फिर जो फ्री लिविंग होते हैं वो एरोबिक एजेटोबैक्टर, बेंजरिंकिया और एनारोबिक जो क्लोस्ट्रीडियम होता है, रोडोस्पाइरिलम होता है। और साइनोबैक्टीरिया कुछ नोस्टोग्राम कुछ स्पीसीज सिम्बायोटिक फॉर्म में, जैसे एजोला में, साइकस की कोरल रूट में, और कुछ फॉर्म अपना फ्री लिविंग फॉर्म में है। तो अकॉर्डिंग दिस क्वेश्चन कि symbiotic nitrogen fixing bacteria belong to genus, तो यहाँ तो सिम्बायोटिक पूछा है, जेंथोमोनास सिम्बायोटिक फॉर्म है ही नहीं, स्यूडोमोनास ये तो एंटोफिक्सर ही नहीं है, ये जेंथोमोनास तो फिर स्यूडोमोनास, और राइजोबियम तो 100% यहाँ सबसे इंपोर्टेंट आंसर राइजोबियम आ गया, एजेटोबैक्टर फ्री लिविंग है। तो आप समझ रहे हैं कि according this answer will be third, 106 का थर्ड आंसर होगा। और बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये पूरा, आप एक मैप और भी इससे ज्यादा अच्छा map sim legume symbiotic, non legume, Frankia, free living, aerobic, anaerobic, उसमें फोटोसिंथेटिक फॉर्म और होती है, और बीजीए के भी सारे फॉर्म अगर आप याद करो तो यहाँ से 100% NEET में क्वेश्चन आ जाता है, एक दो साल दस साल अपन बात क्वेश्चन आ जाता है। तो ऐसे पॉइंट्स पर आपको बहुत अच्छा ध्यान देना, ऐसे कंसेप्ट में आपको कमी नहीं छोड़नी है। क्लियर? और CLC आपकी ऐसी महामारी में आपके साथ हमेशा आपके साथ है, और आप समझ पा रहे हैं कि इसका CLC की लाइव क्लासेस भी बहुत फ्लो में है, और CLC पूरे प्रीवियस क्वेश्चन करने के बाद और भी मैटर आपको उपलब्ध कराएगी। 26 जुलाई को जो आपका एग्जाम, उसको आप बहुत अच्छे कॉन्फिडेंस दे सको, आप बहुत सेल्फ स्टडी कर सको। CLC के जो डायरेक्टर सरवण जी हैं रोजाना शाम को साढ़े छह बजे लाइव पे भी आते हैं। क्लियर? अब अकॉर्डिंग दिस आंसर क्या हो गया, थर्ड हो गया। क्लियर? तो next question number 107, which scientist is known as father of microbiology? Microbiology आप जानते हो लुइस जर्म थे, लुइस पास्चर ने दी, तो फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी कौन है? लुइस पास्चर। तो according this question answer will be third, Linnaeus, possibly Theophrastus, ये आपके फादर ऑफ टेक्सोनॉमी है, फादर ऑफ बॉटनी है, ये जूलॉजी है या कंप्लीट BIOLOGI. क्लियर? तो जर्म थ्योरिया जो भी माइक्रोबायोलॉजी के जो फादर है लुइस पास्चर, तो answer will be third. Clear? Next question number 108, the place where plant lives is known as, स्थान जहां पौधा पाया जाता है। पौधा के लिए यहां बोल दिया, चाहे किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए बोले, पर्टिकुलर एरिया में लिविंग ऑर्गेनिज्म जहां सर्वाइव करता है, रिप्रोड्यूस करता है, जहां वो रहता है, वो उसका होता है हैबिटेट। क्लियर? आवास। तो देखो यहाँ फ्लोरा क्या होता है, फ्लोरा तो किसी पर्टिकुलर प्लेस की लिस्ट, प्लांट की लिस्ट है। हैबिट क्या होता है, किसकी प्रॉपर्टी होती है, हैबिट क्या होता है, जैसे ग्रोथ हैबिट है कि ट्री नेचर है या श्रब नेचर है, हर्ब नेचर है, क्या है। और हैबिटेट है, हैबिटेट एक पर्टिकुलर प्लेस है जहां कोई भी ऑर्गेनिज्म सर्वाइव करता है। क्लियर? तो ये हैबिटेट और एनवायरमेंट वातावरण है। तो according this question answer will be third. Clear? Next Question number 109, which of the following is not a blue green algae? निम्न में कौन बीजीए नहीं है? तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि साइनोबैक्टीरिया जो you bacteria से अलग हुए हैं साइनोबैक्टीरिया, और आप समझ सकते हैं कि साइनोबैक्टीरिया ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के तरह स्ट्रक्चर रखते हैं साइनोबैक्टीरिया। बीजीए भी अपन इनको बोलते हैं, है ना, बीजीए साइनोबैक्टीरिया। इस साइनोबैक्टीरिया की जो फॉर्म्स होती है, ऐसे single cell in unicellular form में आपको होता है स्पाइरुलिना, स्पाइरुलिना। और आप जानते हो अपने शुष्क भार का ड्राई वेट का 70% प्रोटीन देने वाला ये आपको होता है स्पाइरुलिना। ये सिंगल सेल प्रोटीन भी, ये भी क्वेश्चन है, क्लियर। इसके बाद आप जानते हो कि थोड़ा कॉलोनियल फॉर्म में आपके होते हैं नोस्टोक एनाबीना, नोस्टोक एनाबीना, तो नोस्टोक एनाबीना, क्लियर। और एक फिलामेंटस फॉर्म होती है, ट्राइकोम फॉर्म में होता है, ट्राइकोम फॉर्म में आपका होता है ओसिलेटोरिया, ओसिलेटोरिया आपका होता है, क्लियर। तो ये फॉर्म होती है, अ, बीजीए की। अब यहाँ पर एनाबीना बीजीए है, ओसिलेटोरिया बीजीए है, नोस्टोक बीजीए है, बट ऑप्शन थर्ड में कौन नहीं ब्लू, ये क्लेमेडोनास यूनिसेलुलर ग्रीन एल्गी है। तो according this question answer will be third. Next question number 110, in taxonomic classification the correct sequence is. वर्गीकीय वर्गीकरण में सही क्रम यानी जो टैक्सोनॉमिक हायरार्की होती है, वर्गीकीय पदानुक्रम होता है, उस वर्गीकीय पदानुक्रम में 7 ऑब्लिगेटरी कैटेगरी होती है, 7 अविकल्पी श्रेणियां होती है, कैटेगरी होती है, सीरीज होती है। उनको अगर अपन एक ऑर्डर दें तो वो जो, अ, सीक्वेंस जो उनकी होती है उन 7 कैटेगरी की, तो वो आपको मैं बताना चाह रहा हूं कि बहुत इंपॉर्टेंट। तो जो 7 कैटेगरी की होती है, सबसे पहले किंगडम, फिर आप कहते हो कि फाइलम या डिवीजन, फिर आप सॉरी, फिर आप कहते हो कि क्लास, फिर आप कहते हो कि क्लास के बाद ऑर्डर, ऑर्डर के बाद आप कहते हो कि फैमिली, फैमिली के बाद आप कहते हो कि जीनस, और जीनस के बाद आप क्या कहते हो स्पीसीज, जो लोवेस्ट और बेसिक कैटेगरी स्पीसीज। तो 1 2 3 4 5 6 7, 7 हो गई। अब आप अगर हाईएस्ट से लोवेस्ट को जाते हो तो डिसेंडिंग ऑर्डर, सिमिलरिटी इंक्रीज होती है, और लोवेस्ट से हाईएस्ट को तो असेंडिंग ऑर्डर है। लेकिन आप चाहे डिसेंडिंग और असेंडिंग, सीक्वेंस का मीन होता है कि देखो क्लास चाहे आप इधर से इधर चलें चाहे इधर से इधर चलें, ऑर्डर बिटवीन क्लास और फैमिली, क्लियर। अब यहां पर अपन को पूछा है केवल करेक्ट सीक्वेंस, असेंडिंग डिसेंडिंग नहीं दिया है, करेक्ट सीक्वेंस आपसे पूछा है। तो क्लास, अब ऑर्डर, फैमिली, तो class order family species genus अब पॉसिबल ही नहीं, जीनस स्पीसीज के बाद जीनस, क्लियर? तो ये रॉन्ग हो गया। ऑर्डर, फैमिली, फिर फैमिली के बाद क्लास, ये यहीं पे रॉन्ग हो गई सीक्वेंस। और class, order, family, genus, species, ये करेक्ट है। देखिए यहां से अपन class, order, family, genus, species, तो ये करेक्ट है। फैमिली, ऑर्डर, ये यहीं पे रॉन्ग हो गया। क्लियर? तो according this question answer will be third. Clear? Next, bacteria with a large number of flagella uniformly distributed all over the cell surface are. जीवाणु जिनकी पूरी सतह पर कसाब समान रूप से बटे रहते हैं, ये आप जानते हो आरपीएमटी क्वेश्चन है तो थोड़ा और तो आप समझ पा रहे हैं कि बैक्टीरिया में अगर मैंने आपसे कहा था फ्लैजिला नहीं है तो वो एट्राइकस है। अब बैक्टीरियल सेल पर अगर फ्लैजिला है और सिंगल फ्लैजिला है तो मोनोट्राइकस हो गया, और अगर टू फ्लैजिला है और अपोजिट एंड पे हैं, अपोजिट पोल पे हैं तो एम्फीट्राइकस हो गया। और एक साइड अगर मान लो कि ग्रुप ऑफ फ्लैजिला है तो लोफोट्राइकस हो गया। और सराउंडेड पूरी बॉडी, होल बॉडी पे यूनिफॉर्म वे में ऐसे अगर फ्लैजिला है तो ये आपका हो गया पेरीट्राइकस, और पेरीट्राइकस इकोलाई होता है। तो according this question answer will be second, peritrichous, peritrichous है ना। एट्राइकस मीन फ्लैजिला एब्सेंट हो गया, एम्फीट्राइकस मीन ये हो गया, सिफेलोट्राइकस मीन वो ग्रुप हो गया, लेकिन पेरीट्राइकस, तो according answer will be second. Next question number 112, agar agar is obtained from, agar agar प्राप्त किया जाता है। तो आपको पता है कि जो अगार अगार एक Best इम्बाइबेंट है कि वाटर होल्डिंग बहुत अच्छी कैपेसिटी इसमें होती है। और आप पता है कि अगार अगार जो जेल, जेली लाइक सबस्टांस है, यानी जेली के समान पदार्थ है, अगार अगार रेड एल्गी में जो जिलेडियम और ग्रेसिलेरिया है उनकी सेल वॉल से ऑब्टेन होता है, उनसे सेल वॉल से प्राप्त होता है। जिलेडियम ग्रेसिलेरिया का क्वेश्चन पहले भी सीबीएसई 2009 में भी आया था। तो जिलेडियम ग्रेसिलेरिया बहुत इंपॉर्टेंट एनसीईआरटी में दे रखा है, जिलेडियम ग्रेसिलेरिया की सेल वॉल से अगार अगार ऑब्टेन होता है। और आप जानते हैं कि अगार अगार जो माइक्रोबायोलॉजी लैब होती है, तो जहां माइक्रोब्स की कल्चरिंग, कल्चर मीडियम के लिए बहुत Best सबस्टांस है। तो आप समझ रहे हैं कि यहाँ पर agar agar is obtained from, agar agar प्राप्त किया जाता है green algae, red algae, yellow algae, brown algae, तो रेड एल्गी, जिलेडियम और ग्रेसिलेरिया। तो according this question answer will be second. Next question number 113, which of the following prokaryotes evolve oxygen in photosynthesis like that of plant? कि प्रोकैरियोट होता है, ऐसा कौन सा प्रोकैरियोट जो प्रोकैरियोट होते हुए प्रोकैरियोटिक सेल है लेकिन प्लांट की तरह ऑक्सीजन इवोल्व करते हैं, ऑक्सी फोटोसिंथेसिस शो करती है। कि जो प्रोकैरियोट में जो फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया होते हैं, green sulphur bacteria, purple sulphur bacteria, वो तो नॉन ऑक्सीजन ही करते हैं क्योंकि पीएच सेकंड एब्सेंट होता है, वाटर का फोटोलाइसिस होता नहीं है, क्लियर, वाटर यूज ही नहीं होता हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन डोनर के रूप में। तो वे कौन है? तो आपको पता होना चाहिए कि बीजीए साइनोबैक्टीरिया जो फर्स्ट टाइम उन्होंने एरोबिक लाइफ को स्टार्ट किया, और एरोबिक लाइफ को स्टार्ट किया उनमें क्योंकि थाइलेकोइड लेमिली होती है और वहां पीएच सेकंड होने से वाटर का फोटोलाइसिस हुआ, और उनमें ट्रू पिगमेंट क्लोरोफिल भी होता है। आप समझ रहे हैं यूनिवर्सल जो पिगमेंट है। तो आप समझ रहे हैं कि भाई बीजीए ने फर्स्ट टाइम एरोबिक लाइफ को स्टार्ट किया, तो ये यही पूछ रहा है कि भाई प्रोकेट होते हुए कौन जो प्लांट की तरह ओटोयोल जहां होती है, तो रोडो सुडोमोनास, नो क्लोरोबियम फोटोसिंथेटिक है बट नॉन ऑक्सीजनिक है, और नो स्टॉक, तो हंड्रेड परसेंट आंसर क्या होगा, थर्ड। क्लियर? तो according this answer will be third. Next question number 100, question number 114, which of the following is the highest N two fixation? निम्न में कौन सर्वश्रेष्ठ एन टू फिक्सन करने में सक्षम है? तो एजो स्पाइरिलम, नोस्टॉक, राइजोबियम, एजेटोबैक्टर। आप समझ रहे हैं कि सारे एन टू फिक्सर हैं, डायजोट्रोप हैं, लेकिन जो मोस्ट आप जानते हो अर्थ में जो सोइल होती है, सोइल में बहुत ज्यादा अबंडेंट है, ज्यादा अमाउंट के अंदर राइजोबियम, फ्री लिविंग में ग्राम यानी राइजोबियम रोड सब बैक्टीरिया बहुत एक्सेस में रहता है। हाँ, लेकिन इसका जो सिम्बायोसिस जो पार्टनर प्लांट आएगा, लेग्यूम आएगा, तभी उसके साथ इस एंटोफिक्शन शो करेगा। तो यहाँ मोस्ट कॉमन जो होता है वो राइजोबियम होता है। तो according to answer will be third. Clear? Next question number 115, which of the following bacteria is able to change NO2 to NO3? कौन सा जीवाणु जो नाइट्राइट से नाइट्रेट में बदलता है? नाइट्राइट को किसमें बदलता है? नाइट्रेट में। आप अच्छे से जानते हैं कि N2 fixation का मीन होता है when atmospheric nitrogen convert into ammonia. अब Biological N2 fixation जो डायजोट्रॉप मैंने भी प्रोकेट बताया आपको, या इंडस्ट्रियल N2 fixation या इलेक्ट्रिक जो भी है। उसके बाद आप जानते हैं कि सोइल में जो अमोनिया उसके दो ऑब्जेक्ट हैं, दो विकल्प हैं, या तो उसका नाइट्रिफिकेशन हो, क्लियर, या उसको प्लांट डायरेक्टली अमोनियम आयन के फॉर्म में ऑब्टेन कर लें। तो नाइट्रिफिकेशन एक प्रोसेस होता है जिसमें ammonia, ammonia first of all किसमें कन्वर्ट होता है? नाइट्राइट में, ऑक्सीडेशन प्रोसेस है। और फिर नाइट्राइट किसमें कन्वर्ट होता है? नाइट्रेट में। अब नाइट्रेट के भी दो विकल्प होते हैं, या तो ज्यादातर प्लांट जो नाइट्रेट फॉर्म में एब्जॉर्ब करते हैं, या फिर उसका डिनाइट्रिफिकेशन हो जाए। डिनाइट्रिफिकेशन मीन होता है नाइट्रेट वापस एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन में कन्वर्ट हो जाए। अब ये जो प्रोसेस करता है तो करता है नाइट्रोसोमोनास। कौन सा बैक्टीरिया करता है? नाइट्रोसोमोनास। और ये ऑक्सीडेशन करते हैं तो कीमोटोट्रोप्स है नाइट्रोसोमोनास। और ये आपका करता है नाइट्रोबैक्टर, नाइट्रोबैक्टर। अब आपसे कौन सा स्टेप पूछा है? ये दो स्टेप होते हैं, फर्स्ट और ये सेकंड। तो सेकंड स्टेप आपसे पूछा है कि नाइट्राइट को नाइट्रो नाइट्रोबैक्टर, तो ऑप्शन में नाइट्रोसोमोनास भी कंफ्यूज करने के लिए, स्यूडोमोनास डिनाइट्रिफिकेंस वो तो डिनाइट्रिफिकेशन के लिए, नाइट्रोबैक्टर भी है, नाइट्रोकोकस भी है। तो according this answer will be third. Clear?
Next question number 116, if a single species of a bacteria and fungi is not present on earth, यदि सूक्ष्म जीव की एक भी प्रजाति और चाहे वो जीवाणु हो चाहे कवक हो पृथ्वी पर नहीं होगी तो क्या होगा? आप भी जानते हो इकोलॉजी में दे रखा है कि डिकम्पोजर नहीं होंगे तो क्या होगा, न्यूट्रिएंट साइक्लिंग नहीं होगी। और डी प्रोड्यूसर और डिकम्पोजर दो इसेंशियल कंपोनेंट है इकोसिस्टम के। प्रोड्यूसर और डिकम्पोजर के बिना इकोसिस्टम कभी भी रन का चल नहीं सकता है। क्लियर? तो डिकम्पोजर बहुत बहुत इसेंशियल कंपोनेंट है, विदाउट डिकम्पोसिबल इन इकोसिस्टम का एग्जिस्टेंस। क्लियर? तो जो भी डेड प्लांट, आप जानते हो कि, अ, सोलर एनर्जी को फिक्सेशन करते हैं प्लांट, और प्लांट प्रोड्यूसर होते हैं, तो प्लांट बायोमास से ही एनिमल बायोमास फॉर्म होता है प्रेडेशन के थ्रू। क्लियर? अब इनमें कोई भी डेड हो जाएगा, जो डेड बायोमास है तो उसका डिकम्पोजिशन नहीं होगा अगर बैक्टीरिया नहीं होंगे तो अर्थ के ऊपर उसका ढेर लग जाएगा। क्लियर? तो आप समझ रहे हैं कि यदि कोई भी सूक्ष्म dead bodies and excreta will pile up, मर शरीर मल का ढेर लग जाएगा। तो अकॉर्डिंग this question answer क्या होगा? First, there will be no disease, मतलब यानी no antibiotic will become available, soil will become depleted of all nutrients. इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? First. Clear? Next question number 117, which of the following is the sac fungi. तो मैं आपको पूरा बता देता हूं कि जो फंजाई है, फंजाई का जो Classification किया गया था, फर्स्ट ऑफ ऑल माइसीलियम की स्ट्रक्चर के बेसिस पे। माइसीलियम की स्ट्रक्चर के बाद में आप जानते हो कि जो उनमें फ्रूटिंग बॉडी होती है या type of spore formation, sexual ascospore, basidiospore जो भी हैं। तो फंजाई जो लोअर फंजाई है वो तो आपके हैं फाइकोमाइसिटीज, इनमें कुछ एक्वेटिक होते हैं। तो फाइकोमाइसिटीज नाम भी तभी फाइकोमाइसिटीज एक्वेटिक होते हैं, इनको अपन कहते हैं algal fungi. Algal fungi, algae नहीं हेटेरोट्रॉफ हंड्रेड परसेंट, बट एल्गल fungi है। फिर अब आप अगली प्रोसेस की हायर फंजाई, लेकिन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नॉन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन not non. तो जो नॉन वाले होते हैं वो आप जानते हैं कि तीन है आपके हैं, और यहाँ पर ये फाइको में भी दो मेन सब क्लास है, ऊमाइसिटीज और जाइगोमाइसिटीज, ऊमाइसिटीज और जाइगो, कॉन्जुगेशन फंजाई बोलते हैं। अब यहाँ पर जहां सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नॉन है यानी लैंगिक जनन ज्ञात है, स्पोर एस्को बेसिड स्पोर, तो यहाँ एस्कोमाइसिटीज, एस्कोमाइसिटीज और बेसिडियोमाइसिटीज, एस्कोमाइसिटीज और बेसिडियोमाइसिटीज। और आप जानते हैं जिनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, अम, ज्ञात ही नहीं वो है fungi imperfecti, imperfecti, fungi imperfecti, तो वो आपके हैं ड्यूटेरोमाइसिटीज, ड्यूटेरोमाइसिटीज। क्लियर? अब आप जानते हो कि जो एस्कोमाइसिटीज हैं उसकी सब क्लास बनाई गई फ्रूटिंग बॉडी के बेसिस पे, जैसे क्लिस्टोथीसियम पूरी कंप्लीटली, अम, क्लोज फ्रूटिंग बॉडी होती है मोस्ट प्रोमिनेंट पेनिसिलियम में जैसे। तो फिर आप अपना पेरिथीसियम होती है, फिर एपोथीसियम होती है, तो फ्रूटिंग बॉडी के बेसिस पे। तो जो एस्कस है उसके इनसाइड एस्कोस्पोर होते हैं। तो इस अपन एस्कोमाइसेटीज के मेंबर को अपन कहते हैं सैक फंजाई। क्या बोलते हैं? थैली कवक, सैक फंजाई। और बेसिडियो में बेसिडियम के एक्सोजिनस बेसिडियोस्पोर फॉर्म होते हैं, उनको अपन बोलते हैं मुग्धा। जैसे गोठा होता है ना हनुमान जी गदा, वैसे उसको अपन बोलते हैं क्लब फंजाई, क्लब फंजाई। और ड्यूटेरो को अपन बोलते हैं फंजाई इंपरफेक्टी। तो जो सैक फंजाई है वो किसको बोलते हैं? एस्कोमाइसेटीज के मेंबर को। अब यहाँ एस्को मेंबर कौन है? पेनिसिलियम नोटेटम एस्को का मेंबर है, एस्को। एगेरिकस तो मशरूम में तो बेसिडियो का मेंबर है, ये फाइको का मेंबर है, ये ड्यूटेरो का मेंबर है। क्लियर? तो according this question answer will be first, बहुत important. Next question number 118, is reindeer moss, हिरण का काय, तो ये एक लाइकेन है और आंसर है क्लेडोनिया रेंजिफेरिना। क्लियर? ये एक मतलब इंफॉर्मेटिव क्वेश्चन है जो आपको याद करना है। क्लियर? तो आंसर क्या होगा? Third. Next question number 119, which stain is used for stain fungi? कौन सा रंजक कवक के लिए? आप अच्छे से जानते हो कवक को किस कवक सेल को किस रंजक से स्टेनर से स्टेन किया जाता है। आप जानते हो सेपरेट प्लांट के लिए होता है, ऐसे एसिटोकार्बिन ये जो हिमेटॉक्सिन ये आप क्रोमोसोम में वहां पर पढ़ते हो डाइज आप, है ना। तो ऐसे अपन बात करें कि जो कॉटन ब्लू है, कॉटन ब्लू फंजाई सेल के लिए होता है, तो अकॉर्डिंग से answer will be third. Next question number 120, who discovered the first antibiotic penicillin? पहली प्रतिजैविक पेनिसिलिन किसकी खोज है? तो आपको पता है फर्स्ट ऑफ ऑल फंजाई से इसको डिस्कवर किया था और एस्को मेंबर था पेनिसिलियम नोटेटम और साइंटिस्ट थे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग थे, नॉर्मल क्वेश्चन है और according to answer will be first. Clear? Next question number 121, one gene one enzyme theory was first given by Beadle and Tatum by study of fungi. कि किस फंजाई के अध्ययन के दौरान बिडल और टेटम ने एक जीन एक एंजाइम सिद्धांत दिया? तो बेटा आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि एनिमल में सबसे ज्यादा जो जेनेटिक एक्सपेरिमेंट किए गए, बायोकेमिकल एक्सपेरिमेंट किए गए, वो ड्रोसोफिला पे किए गए। और ऐसे प्लांट तो नहीं, लेकिन अकॉर्डिंग फाइव किंगडम बात तो फंजाई हो गए, लेकिन पहले प्लांट में इंक्लूड तो फंजाई के अंदर आप जानते हो एक पिंक मोल्ड है न्यूरोस्पोरा। तो तुम जानते हो कि एक्सपेरिमेंटल जेनेटिक्स या बायोकेमिकल एक्सपेरिमेंट में सबसे ज्यादा जो यूज हुआ वो है न्यूरोस्पोरा, पिंक मोल्ड न्यूरो, और उसको अपन कहते हैं ड्रोसोफिला ऑफ Plant Kingdom. ये भी अच्छा क्वेश्चन आ सकता है, Drosophila of plant kingdom, Drosophila of plant kingdom इसको अपन बोल सकते हैं। क्लियर?
यस और नो? तो according this question answer will be second, Neurospora. Pink mould Drosophila plant kingdom आप अच्छे से जानते हैं, और न्यूरोस्पोरा क्रेसा जो इसकी स्पीसीज है, 121 क्वेश्चन का आंसर हो गया। Then आप अगले क्वेश्चन पे अपन चलेंगे। Next question number 122, which group of fungi is called algal fungi. अभी मैंने आपको अच्छे से पूरी टेबल बता दी कि फाइकोमाइसिटीज को आप एल्गल फंजाई कहते हैं, एस्कोमाइसिटीज को आप सेक फंजाई कहते हैं, बेसिडियो को आप क्लब फंजाई कहते हैं, और ड्यूटेरो फंजाई इंपरफेक्ट है क्योंकि वहां सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की परफेक्ट स्टेज पता नहीं है, तो इंपॉर्टेंट है ना। तो आप बेटा देखो ध्यान दें कि जैसे क्वेश्चन, अ, फंजाई का है तो, अ, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन या स्पोर या इंपॉर्टेंस, एल्गी का क्वेश्चन है तो पिगमेंट का टाइप, स्टोर फूड का type, cell wall composition, clear, और जो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है। तो अगर आप एक वे में इनको अगर एक शॉर्ट नोट्स, ट्रिक की नोट्स आप अगर आप बनाएं एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग तो ये बहुत ही बहुत अच्छा आपके लिए हो सकता है, क्लियर। तो according this which group fungi is called algal fungi, तो आंसर आपका होगा phycomycetes, answer will be third, clear. Next question number 123, synzoospore are found in member of Chlorophyceae. तो क्लोरोफाइसी किस तरह सिंजूस्पोर पाए जाते हैं? पोरफायरा तो रेड एल्गी है, वॉल्वॉक्स में नहीं है, क्लेमेडोनास में नहीं है, तो वाउचीरिया। तो इसका आंसर आपका होगा second, answer will be second, Vaucheria, clear. Next question number 124, in most of lichen there is association of, कि लाइकेन आप अच्छे से जानते हो कि लाइकेन एक एसोसिएशन है, एक सिम्बायोसिस रिलेशनशिप है। लाइकेन में टू कंपोनेंट होते हैं, एक एल्गल पार्टनर होता है, इसको आप बोलते हो फाइकोबायोंट, ये अच्छा क्वेश्चन आता है फाइकोबायोंट, और एक फंगल पार्टनर उसको आप बोलते हो माइकोबायोंट, माइकोबायोंट। अब ये आपका फाइकोबायोंट जो कोई एक एल्गी है, और ये अपन बात करें कि फंगल पार्टनर है, फंजाई है, माइकोबायोंट, क्लियर। मास्टर स्लेव या हेलोटिज्म भी होती है। आप अच्छे से जानते हैं कि भाई, अ, लाइकेन में मोस्टली जो लाइकेन होते हैं उसमें एल्गी में ग्रीन एल्गी होते हैं और फंजाई में एस्कोमाइसिटीज के मेंबर होते हैं, तो एस्कोलाइकेन, और या फिर ग्रीन एल्गी या फिर बेसिडियो के मेंबर, क्लियर। लेकिन का बीजीए और, अ, फंजाई भी, बीजीए को एल्गी में काउंट करें, बीजीए और फंजाई भी, अ, लाइकेन फॉर्म कर सकते हैं, क्लियर। लेकिन मोस्टली ज्यादा कौन होते हैं, ग्रीन एल्गी और फंजाई में एस्कोमाइसिटीज। क्लियर? तो यहाँ अकॉर्डिंग दिस क्वेश्चन, यहाँ कई लोग कंफ्यूज भी होते हैं, इधर उधर कई बुक्स में पहले रॉन्ग भी लिखा है, ये हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। तो according this question green algae and ascomycetes, answer will be second. Clear है? Next question number 125, all fungi are, सभी कवक होते हैं symbiont, heterotrophs, saprophytes and parasites. आप अच्छे से जानते हैं कि fungi multicellular eukaryotes filamentous thread like structures हैं, यूकैरियोटिक ऑर्गेनाइजेशन है, सेल वॉल है, क्लियर, मेम्ब्रेन है, मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनिज्म है। लेकिन कभी भी यूकैरियोट इस फंजाई सेल्स में, सॉरी, कभी भी फंजाई में प्लास्टिड लवक नहीं होते हैं, कोई भी प्लास्टिड नहीं होता है, और क्लोरोप्लास्ट किसी भी में नहीं। It mean all hundred percent statement correct होगा कि all fungi are heterotrophs, all fungi are hundred percent heterotrophs. Clear? अब आप सुने, हाँ वो तो हेटेरोट्रॉफ इंक्लूड होता है कि जैसे मोस्टली जो एडिबल फंजाई होते हैं सेप्रोफाइट्स होते हैं, सेप्रोट्रॉप्स होते हैं, वो जो डिजीज करते हैं प्लांट है वो आपके होते हैं, पैरासाइट भी हैं, कुछ सिम्बायोटिक फॉर्म में भी हैं। तो हाँ फिर हेटेरोट्रॉप में तीनों टाइप के, सेप्रोट्रॉप भी है, पैरासाइट भी है और सिम्बायोट भी है। क्लियर? बट ये मेन हेटेरोट्रॉप आपका आंसर आ गया। तो सिम्बायोट हैं बट सब सारे नहीं है, सेप्रोट्रॉप हैं, सेप्रोफाइट्स भी हैं और हेटेरोट्रॉप्स। तो according this answer will be second. Clear है? अच्छा क्वेश्चन है। Next question number 126, ectotrophic mycorrhiza is found in. Mycorrhiza के दो फॉर्म है, एक्टोमाइकोराइजा, एंडोमाइकोराइजा। इंटरनल टिश्यूज में अगर फंगल आईपी स्प्रेड हो जाता है तो एंडोमाइकोराइजा, एक्टोमाइकोराइजा आप जानते हैं। तो जो पाइनस होता है, पाइनस क्लोज एसोसिएशन शो करता है, पाइनस की जो रूट्स होती है, टैप रूट सिस्टम होता है, तो वहां फंगल हाइपी ऐसे एंटर फंगल हाइपी का नेटवर्क हो जाता है, तो इसको आप कहते हो एक्टोमाइकोराइजा, एक्टोमाइकोराइजा। तो orchid, Riccia, Pinus, according to this answer will be third. Clear है? Next question number 127, lichen can not reproduce, प्रजनन नहीं कर सकते। Need a nitrogen source to life, जीवित रहने के लिए नाइट्रोजन स्रोत आवश्यक होता है। आर पैरासाइट ऑन ट्री, पौधों पर परजीवी है। Are able to live in extreme condition. तो आप समझ सकते हैं कि लाइकेन पोल्यूटेड एरिया में नहीं, बाकी एक्सट्रीम जो कंडीशंस होती हैं जैसे लो टेम्परेचर पे, आइस में भी ये सर्वाइव कर सकते हैं। तो according this question answer will be four, are able to live in extreme condition. Clear? Next question number 128, which vitamin is obtained from yeast? Yeast से कौन सा विटामिन होता है? आप भी जानते हो कि ऑल फंजाई आर फिलामेंटस, Almost all fungi are filament, exceptionally एक सिंगल फंजाई है ईस्ट, जीनस है ईस्ट। आप समझते हैं ईस्ट जो है वो यूनिसेलुलर फंजाई है, नॉन माइसीलियल है, शुगर फंजाई है, फर्मेंटेशन फंजाई है, और उसकी एक स्पीसीज है सैकेरोमाइसिस सेरेवेसी। वो आप जानते हो कि बेकर्स ईस्ट या उसको अपन बीवर्स ईस्ट बोलते हैं, बीवर्स इंडस्ट्री और बेकरी इंडस्ट्री का जो फादर अपन बात करें कि सैक्रोमाइसिस सेरेवेसी। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आप समझ रहे हैं कि भाई वो ईस्ट विटामिन बी ट्वेल्व भी अपने उससे ऑब्टेन होता है, विटामिन बी। तो यहाँ ईस्ट से क्या कौन सा विटामिन प्राप्त किया जाएगा? Vitamin B. According this answer will be first. Next question number 129। तो स्टूडेंट्स आप ध्यान दें, मैं आपको कहना चाह रहा हूं कि इस प्रकार कंसेप्ट वाइज और शॉर्ट नोट्स और इनसाइड लाइनों को थोड़ा समझ कर आप पढ़ें तो आप अपने स्कोर को अचीव कर सकते हैं, बहुत अच्छा स्कोर आप दे सकते हैं। हमारे स्टूडेंट ने बहुत अच्छे अच्छे स्कोर्स दिए हैं। क्लियर? अब आप ध्यान दें question number 129, hold fast is found in which algae. इनमें से स्थापना किसमें होगा? आप जानते हो कि एल्गी की जो एडवांस क्लास है वो क्लोरोफाइसी है। क्लोरोफाइसी के जो मेंबर होते हैं वो तीनों ही फॉर्म शो करते हैं, यूनिसेलुलर फॉर्म भी है, कॉलोनियल फॉर्म भी है और फिलामेंटस भी है। और green algae mostly filamentous unbranch ही होते हैं। एक एक्सेप्शन है कारा जो फिलामेंटस ब्रांच्ड है, एक एक्सेप्शन है कारा जो फिलामेंटस ब्रांच्ड है। बाकी आप समझ सकते हैं कि फिलामेंटस अनब्रांच्ड ही होते हैं। मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि क्लोरोफाइसी यूनिसेलुलर फॉर्म में भी है, कॉलोनियल फॉर्म में भी और फिलामेंटस अनब्रांच मोस्टली। क्लियर? लेकिन जो ब्राउन एल्गी होते हैं वो हम ऑलवेज फिलामेंटस ब्रांच्ड ही होते हैं, फिलामेंटस ब्रांच्ड। तो ब्राउन एल्गी में तो आप जानते हो फ्रॉन्ड, स्टाइप और होल्ड फास्ट होती होती है, सभी में होती है ब्राउन एल्गी में तो। लेकिन जो ग्रीन एल्गी उसमें यूनिसेलुलर फॉर्म में और कॉलोनियल फॉर्म में नहीं होती है। जो फिलामेंटस अनब्रांच है उसमें स्पेशली यूलोथ्रिक्स है, तो यूलोथ्रिक्स, यूलोथ्रिक्स में इस फॉर्म में, यूलोथ्रिक्स की बात करें तो इस फॉर्म में, और ये यहां पर आप समझ रहे हैं कि होल्ड फास्ट सेल है। अभी एक सेल होल्ड फास्ट है, बाकी सारी सेल ग्रीन सेल है, बाकी सारी सेल क्या है? Green cell. जैसे मान लो कि यूलोथ्रिक्स में 82 सेल है तो कितनी ग्रीन सेल? 81, क्योंकि एक होल्ड फास्ट है तो सब स्ट्रेटम से अटैच है। तो इसमें होल्ड, ये आपका होल्ड फास्ट है, स्थापनांग होल्ड फास्ट। क्लियर है? अब यहां पर देखो क्लेमाइडोमोनास तो यूनिसेलुलर फॉर्म है, पॉसिबल ही नहीं है, और नोस्टॉक बीजी है, पॉसिबल ही नहीं है, स्पायरोगायरा में नहीं है। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट आंसर होगा सेकंड आंसर भी सेकंड यूलोथ्रिक्स, जिसमें होल्ड फास्ट है। Clear? According this question answer will be second. बहुत अच्छा है ये भी क्वेश्चन। क्लियर? तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 130, VAM association in plants help in, VAM का पौधे से संबंध महत्वपूर्ण है क्योंकि ये मदद करता है। आप जानते हो कि वैम ए टाइप ऑफ एंडोमाइकोराइजा, एक होता है एक्टोमाइकोराइजा पाइनस में, एंडोमाइकोराइजा ऑर्किड में वेलामेन टिश्यू। तो जो माइकोराइजा के आपको और भी चैप्टर में टेंथ चैप्टर जो ट्वेल्थ का उसमें बता रखा है जो यूजेज है। तो माइकोराइजा फॉस्फोरस, फॉस्फोरस एब्जॉर्प्शन में भी हेल्प करता है। तो नाइट्रोजन न्यूट्रिशन नहीं, फॉस्फोरस न्यूट्रिशन। तो according this question answer will be second. Clear? फिर आप जानते हो कि question number next 131, question number 131, alternation of generation exhibited by, पीढ़ी एकांतरण प्रदर्शित होता है। तो बेटा जी देखो, मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो, अ, पीढ़ी एकांतरण है, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन है, आप जानते हो कि भाई यूनिसेलुलर फॉर्म का जैसे फिलामेंटस फॉर्म आई एल्गी की, मान लो हैप्लोइड एल्गी था लेकिन फिलामेंटस फॉर्म आ गई, तो आप समझ सकते हैं कि सेक्स ऑर्गन आए, उनमें इनसाइड डिवीजन हुए, गैमेट्स में फ्यूजन हुआ, वापस डिप्लॉइड हुआ, फिर वापस स्पोरिक मियोसिस होकर हैप्लोइड हुआ, तो मतलब अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन था। क्लियर? तो आप समझ पा रहे हैं कि जो अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन है, वैसे तो आप जानते हैं कि देखो मान लो यूनिसेलुलर फॉर्म है क्लेमाइडोमोनास, और वो क्लेमाइडोमोनास जो है यूनिसेलुलर फॉर्म है वो हैप्लोइड है। अब हैप्लोइड सेल मियोसिस पॉसिबल नहीं है, तो माइटोसिस से क्या बन जाएंगे, गैमेट। अब इनका फ्यूजन होगा सिमिलर साइज, तो क्या फॉर्म हो जाएगा, जाइगोट टू एन सेल, और क्विकली रैपिडली यहाँ जाइगोटिक मियोसिस हो जाएगा। जाइगोटिक मियोसिस होते ही वापस क्या फॉर्म हो जाएगी, एन, जाइगोटिक मियोसिस हो जाएगा यहाँ पर। क्लियर? जाइगोटिक मियोसिस तो हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल हो जाएगा। लेकिन इसके बाद मान लो कि कोई हैप्लोइड थैलस है लेकिन वो फिलामेंटस है, तो माइटोसिस होगा फिलामेंटस, उस पर फिर सेक्स ऑर्गन आएंगे, वो भी हैप्लोइड होंगे, फिर गैमेट्स बनेंगे, फिर गैमेट फिर टू एन, फिर जाइगोट में रैपिड डिवीजन नहीं होगा, वो माइटोसिस होंगे, फिर स्पोरिक मियोसिस होगा, तो अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन चलेगा। आप अच्छे से जानते हो कि ब्रायोफाइटा, ब्रायोफाइट्स का जो मेन प्लांट बॉडी है डोमिनेंट फेज, वो गैमेटोफिटिक है। ब्रायोफाइटा का मेन प्लांट बॉडी या डोमिनेंट फेज गैमेटोफिटिक फेज है। Thallus plant body lower bryophyte में थैलस और राइजोइड्स, जिनका प्लोइडी लेवल है एन, राइजोइड्स जिनका प्लोइडी लेवल क्या है एन। अब जैसे ही थैलस ग्रो करेगा, वेजिटेटिव थैलस ग्रो करेगा, उस पर सेक्स ऑर्गन एंथ्रीडिया आर्किगोनिया एन है, इनसाइड एंथ्रीडियम आर्किगोनिया में एग सेल गैमेट्स बन जाएंगे, माइटोसिस से एन। फिर वो अपन बात रही जूडियोगेमी होगी, गैमेट फ्यूज होंगे तो क्या फॉर्म होगा, जाइगोट, और जाइगोट के बाद zygote first cell of sporophytic generation. तो ये जो गैमेटोफिटिक है वो भी देखना स्पोर से स्टार्ट होती है और गैमेट पे लास्ट हो जाती है। गैमेट फ्यूज होती है, जाइगोट से स्पोरोफिटिक जनरेशन स्टार्ट हो जाती है और जाइगोट से वो जो आगे से आगे फॉर्म बनती है तो स्पोर मदर सेल तक। क्लियर? तो अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन ब्रायोफाइट में भी है, main dominant gametophytic, then alternate way में स्पोरोफिटिक। टेरिडो में भी है, डोमिनेंट स्पोरोफिटिक है लेकिन अल्टरनेट गैमेटोफिटिक, वो डिपेंड नहीं है गैमेटोफिटिक वहां पर। और जिम्नोस्पर्म में भी और एनजीओ में भी है, क्योंकि वहां डोमिनेंट स्पोरोफिटिक है और अल्टरनेट रिड्यूस गैमेटोफिटिक आता है, उसको डिपेंड होता है स्पोरोफिटिक पर, बट अल्टरनेट तो है ही ना, अल्टरनेशन तो है ही। तो यहां पर according this question answer is 4, all of these. Clear? Next question number 132, a collection of sporangia on a placenta covered by indusium is known as. Indusium से ढका हुआ बीजांडासन पर बीजाणुधानी का समूह। मैं आपको बताना चाहता हूं कि टेरिडोफाइट्स में स्पोरोफिल पर स्पोरेंजिया, स्पोरेंजिया का जो ग्रुप होता है स्पोरेंजिया का वो सोराई होता है, और फिर सोराई का ग्रुप होता है सोरस, सोरा जो भी है। क्लियर? तो आप समझ पा रहे हैं कि भाई क्या है, रेमेंटा, सोरस, स्पोरोफिल या नॉन ऑफ अबव। तो यहां पर answer will be second, sorus. Clear? Next question number 133, coralloid roots are found in, प्रवाल जड़ें पाई जाती फर्न में, साइकस सब डिस्कस कर चुके हैं। Answer will be second. Clear? Next question number 134, spore mother cell in bryophytes are. Bryophyte में बीजाणु मातृ कोशिका क्या है? तो देखो हैप्लोइड है, डिप्लोइड है, ट्रिप्लोइड है या टेट्राप्लोइड। यहाँ प्लोइड ही पूछिए किसकी, स्पोर मदर सेल की। तो ये देखो बेटा अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, जो पीढ़ी एकांतरण है, जो लाइफ साइकिल पैटर्न है, और आप समझ सकते हैं कि थर्ड चैप्टर एनसीईआरटी के third chapter eleventh NCERT third chapter के लास्ट में उनको तो बहुत तरीके से आप कर लेना। अभी देखना 2017-18 वहां से 3-4 बार क्वेश्चन आया है हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल का, हैप्लोडिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल का, डिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल का। क्लियर? तो आप बहुत अच्छे से ध्यान देना। ब्रायोफाइटा का मेन प्लांट बॉडी, जो डोमिनेंट बॉडी होता है ब्रायोफाइटा का, वो डोमिनेंट प्लांट बॉडी आपका होता है गैमेटोफिटिक। ये गैमेटोफिटिक डोमिनेंट फेज है, डोमिनेंट फेज प्रभावी प्रावस्था है। क्लियर? अब जो डोमिनेंट फेज है ब्रायोफाइटा गैमेटोफिटिक और प्लांट बॉडी डिफरेंशिएट है थैलस और राइजोइड्स। तो गैमेटोफिटिक है तो प्लोइडी क्या है, एन। अब वेजिटेटिवली ग्रो करेगा ही, वेजिटेटिवली क्या करेगा, ग्रो करेगा। अब वेजिटेटिवली ग्रो करेगा तो आप समझ सकते हैं कि थैलस और राइजोइड जब मैच्योर हो जाएंगे उस पर सेक्स ऑर्गन आएगा, और ब्रायोफाइटा का सेक्स ऑर्गन है multicellular jacketed sex organ, male sex organ antheridium और female sex organ archegonia. Yes और नो? तो एंथ्रीडियम और आर्किगोनिया, तो सेक्स ऑर्गन्स आ जाएंगे एंथ्रीडिया और आर्किगोनिया।
आर्चिगोनिया जो है एंथेरिडिया, ये आपके सेक्स ऑर्गन आ गए। मल्टीसेलुलर जैकेटेड, इनकी स्ट्रक्चर डिटेल में आप कॉपी में हमारे लेक्चर में डिस्कस कर सकते हैं कि जैसे मात्र की जो एंथ्रीडिया होता है इस फॉर्म में होता है। इनसाइड आप जानते हो कि ये जैकेट हो गया तो एंड्रोसाइड सेल्स होती है, एंड्रोसाइड सेल्स, ये एंड्रोसाइड सेल एन होगी और एंड्रोसाइड सेल में डिवीजन होगा माइटोसिस, तो आप समझ सकते हैं कि ये ऐसे ये इस फॉर्म में गैमेट्स बन जाएंगे। क्लियर, ये गैमेट्स आपके बन गए और फिर ये आज राउंडेड ये मॉर्फोजेनेटिक चेंज होकर ये कोमा से बाइफ्लैजिलेट गैमेट एंथ्रेजोइड बन जाता है। ऐसे ही फ्लास्क शेप आप जानते हो कि आर्किगोनिया होती है, आर्किगोनिया फ्लास्क शेप होती है, मल्टीसेलुलर जैकेटेड, ये जैकेट लेयर होती है, स्टार्क होती है ब्रायोफाइटा में स्पेशली, यहाँ कवर लीड सेल होती है, नेक कैनाल सेल्स होती हैं, वेंटर कैनाल और ये एग सेल होती है। क्लियर, ये सेक्स ऑर्गन हो गए। क्लियर, अब मैं इनको साफ कर देते हैं येलो। उसके बाद आप जानते हो कि एंथेरोजोइड जो मेल गैमेट है, एग सेल है, वो वाटर में मूव करता हुआ, कीमोटैक्टिक मूवमेंट करता हुआ, जूडियोगेमी होती है, जूडियोगेमी फ्यूज होता है, फ्यूज होते हैं आप जानते हो डिप्लॉइड सेल क्या बनती है, जाइगोट। क्लियर, तो ये स्पोरोफिटिक की फर्स्ट सेल हो गई डिप्लॉइड सेल जाइगोट। अब इस जाइगोट सेल में continuous mitosis two cell, four cell, eight cell, और फिर आप जानते हो फुट सीटा कैप्सूल और स्पोरोगोनियम बन जाती है, स्पोरोगोनियम, स्पोरोगोनियम फॉर्म हो जाएगी, स्पोरोगोनियम, स्पोरोगोनियम फॉर्म हो जाएगी। तो यहां पर आपका होगा स्पोरजिनस टिश्यू और उसकी सेल्स आपकी हो जाएंगी स्पोर मदर सेल। तो स्पोर मदर सेल जो है वो ऑलवेज टू एन होती है, स्पोर मदर सेल, क्योंकि they are site of meiocyte, the meiocyte cell site of meiosis, यानी स्पोरिक मियोसिस होगा spore mother cell. Spore mother cell में मियोसिस होते ही, स्पोरिक मियोसिस होते ही स्पोर फॉर्म होंगे, स्पोर एन, और आप जानते हो स्पोर डायरेक्टली जर्मिनेट होकर, तो स्पोर गैमेटोफिटिक की फर्स्ट सेल है, स्पोर गैमेटोफिटिक की फर्स्ट सेल है। क्लियर, और गैमेट, गैमेट जो फ्यूज हो रहे हैं वो गैमेट लास्ट सेल है, और zygote sporophytic generation first cell है और spore mother cell last cell है। तो यहां आपसे पूछा है कि spore mother cell in bryophytes are, bryophyta में बीजाणु मातृ कोशिका होती है, हैप्लोइड होती है, डिप्लोइड होती है, ट्रिप्लोइड होती है या टेट्राप्लोइड होती है, तो always diploid, answer will be second. Next, ये आपका क्वेश्चन नंबर 134 कंप्लीट हो गया। Next question number 135, which of the following is the smallest angiosperm? निम्न में कौन सा सबसे छोटा आवृतबीजी है? तो सोलेनम, यूफोर्बिया, आप जानते हो सबसे छोटा आवृतबीजी एंजियोस्पर्म जो वुल्फिया है, तो according this answer will be third. Clear है? नेक्स्ट Question number 136, match each disease with its correct type of vaccine. प्रत्येक रोग के साथ उसके सही प्रकार के वैक्सीन को मिलाएं। तो अपन यहाँ पर देखेंगे कि जो ट्यूबरक्लोसिस है, ट्यूबरक्लोसिस वो आप समझ सकते हैं कि हार्मलेस बैक्टीरिया, क्लियर। और उसके बाद अपन देखते हैं कि वुफिंग कप, तो वुफिंग कप किल्ड बैक्टीरिया। फिर आप देखते हो डिप्थीरिया इनएक्टिवेटेड वैक्सीन, और पोलियो तो हार्मलेस वायरस। तो अब आप समझ सकते हैं कि यहाँ ए में फोर, बी में थर्ड, सी में सेकंड और डी में first. According this question answer will be first. Clear. Next question number 137, which one of the following is not a inclusion body found in prokaryotes? ये बहुत इंपॉर्टेंट आप बता दूं कि प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनाइजेशन से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं बेटा। वहां दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट है, कभी मीजोसोम से, कभी प्रोटोप्लाज्म बॉडी फ्लैजिला फिम्ब्री पिलाई से, कभी अपन बात रही पॉलीराइबोसोम, कभी पिलाई, यस, तो प्लाज्मिड, क्लियर। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंक्लूजन बॉडीज का प्रेजेंस भी ओनली प्रोकैरियोटिक सेल का कैरेक्टर है, यूकैरियोटिक सेल में इंक्लूजन बॉडी नहीं होती है। इंक्लूजन बॉडी के फॉर्म में क्या क्या होती है? ग्लाइकोजन जो ग्रेन्यूल होती है, store food of bacteria, cyanophycin starch granule जो होती है बीजीए की, गैस वैक्यूल भी होती है, फॉस्फेट ग्रेन्यूल भी होती है, ये इंक्लूजन बॉडीज होती हैं। तो इनमें से कौन सी इंक्लूजन बॉडी नहीं है? ग्लाइकोजन ग्रेन्यूल है, पॉलीसोम नहीं है, फॉस्फेट ग्रेन्यूल है, साइनोफाइसिन ग्रेन्यूल है। पॉलीसोम क्या होता है? पॉलीसोम या पॉलीराइबोसोम तो आप जानते हो कि सिंगल एमआरएनए थ्रेड पर जब सेवरल राइबोसोम अटैच हो जाते हैं, several ribosome attached on a single mRNA thread, तो उसको आप बोलते हो ना पॉलीसोम, पॉलीराइबोसोम, जब पॉलीसिस्टोनिक जीन होती है, क्लियर। तो ये अकॉर्डिंग this question answer क्या हो जाएगा? सेकंड की इंक्लूजन बॉडी नहीं है, और बहुत अच्छा क्वेश्चन है, clear. Next question number 138, which one of the following matches is correct? इनमें से कौन सा एक सही सुमेलित है? आपको सही मिलान ढूंढना है, सही मिलान, क्लियर। तो आप समझ रहे हैं कि तीनों पेयर सही होने चाहिए। एगरिकस ये सेप्रोट्रोप है, ये यहीं पे रॉन्ग हो गया, और ये बेसिडियोमाइसिटीज हो गया, तो ये यहीं पे रॉन्ग हो गया। फाइटोफथोरा एसेप्टेट करेक्ट है, माइसीलियम बेसिडियो ये यहाँ पे रॉन्ग होगा, फाइकोमाइसिटीज से रिलेट होता है, फाइकोमाइसिटीज से रिलेट होता है, फाइटोफथोरा फाइकोमाइसिटीज से रिलेट होता है ना। अल्टरनेरिया सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट करेक्ट है, और ड्यूटेरोमाइसिटीज करेक्ट है, तो सारे के सारे पेयर करेक्ट हैं। म्यूकर रिप्रोडक्शन बाय कॉन्जुगेशन ये तो करेक्ट है, लेकिन एस्को का नहीं, वो फाइको का जाइगोमाइसिटीज सब क्लास जाइगोमाइसिटीज का मेंबर होता है कॉन्जुगेशन फंजाई। तो according this question answer will be third. Clear. Next question number 139, which one of the following statement is wrong? कौन सा गलत है इनमें से, गलत को आपको ढूंढना है। Clear. Mannitol is store food in Rhodophyceae. Student अभी मैंने आपको बताया, मैं आपको बहुत अच्छे से बताना चाहता हूं कि भाई एल्गी क्या स्टोर फूड, सेल वॉल कंपोजिशन या जो भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन मेथड्स आते आते हैं। यहां पर आप देखें कि ग्रीन एल्गी में सिंपल स्टार्च और ऑयल ड्रॉपलेट स्टोर फूड होता है, तो आप समझ सकते हैं कि जो क्लोरोफाइसी है, क्लोरोफाइसी ग्रीन एल्गा, तो ग्रीन एल्गी का जो स्टोर फूड होता है स्टार्च और ऑयल ड्रॉपलेट होता है, सभी का मैं आपको समझा देता हूं। फिर आप जानते हो कि ब्राउन एल्गी फियोफाइसी, तो जो फियोफाइसी होता है उसका जो स्टोर फूड होता है फियोफाइसी का, वो लेमिनेरियन, लेमिनेरियन या मैनिटोल होता है, लेमिनेरियन या मैनिटोल, लेमिनेरियन मैनिटोल होता है। और जो रेड एल्गी होता है, रेड एल्गी का तो स्टोर फूड आपका होता है फ्लोरिडियन स्टार्च, रेड एल्गी का स्टोर फूड आपका होता है फ्लोरिडियन स्टार्च, फ्लोरिडियन स्टार्च होता है। क्लियर। तो आप समझ पा रहे हैं कि यहाँ इस क्वेश्चन में रोडोफाइसी में संचयित खाद्य मैनिटोल है, ये रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया हंड्रेड परसेंट, बट अपना आगे और भी देख लेते हैं। Algin and carrageen are product of algae, बिल्कुल सही है। एल्जिन ब्राउन एल्गी फाइकोकोलाइड है, ब्राउन एल्गी की सेल वॉल से ऑब्टेन होता है, और कैरागिन रेड एल्गी की सेल वॉल से। Agar agar obtain from Gelidium gracilaria, देखो ये क्वेश्चन कई बार आ गया ना, रेड एल्गी जो जिलेडियम ग्रेसिलेरिया है सीबीएसई 2009 में भी agar agar obtain from Gelidium gracilaria correct है। Chlorella spirulina are used as space food, ये भी करेक्ट है। तो अकॉर्डिंग this question आप जानते हैं मोस्टली रॉन्ग आपका कौन सा है, mannitol is store food in Rhodophyceae नहीं है, मैनिटोल लेमिनेरियन तो ब्राउन एल्गी का स्टोर फूड है, रोडोफाइसी का स्टोर फूड तो क्या है, फ्लोरिडियन स्टार्च होता है, फ्लोरिडियन स्टार्च। तो according this question answer will be first. Clear. Next question number 140, male gametes are flagellated in, निम्न में से किसमें नर युग्मक कसाबी होते हैं? तो देखो आपको मैंने बताया कि कहां कहां अकसाबिक होते हैं, तो मैं आपको तीन पॉइंट बताता हूं कि स्पायरोगायरा में तो नॉन फ्लैजिलेटेड आइसोगेमी होती होती है, अकसाबिक समयुग्मक की, कि स्पायरोगायरा में दोनों युग्मक समान आकार के होते हैं और नॉन फ्लैजिलेटेड होते हैं। क्लियर, इनका फ्यूजन होता है तो जाइगोट आपकी सेल बनती है।
क्लियर? आप अच्छे से जानते हैं। इसके अलावा मैं आपको कंसेप्ट बताता हूं कि बीजीए तो साइनोबैक्टीरिया, वैसे तो वहां माइटोसिस मियोसिस पॉसिबल नहीं है, लेकिन मैं आपको बताऊं कि बीजीए के life cycle, cyanobacteria blue green algae के लाइफ साइकिल में, लाइफ में कभी भी कोई मोटाइल स्टेज होती ही नहीं है। और एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि रोडोफाइसी जो रेड एल्गी है, तो रेड एल्गी के लाइफ साइकिल में कभी भी कोई मोटाइल स्ट्रक्चर होती नहीं है भाई, वहां फ्रेगमेंटेशन, वेजिटेटिव, और जो एसेक्सुअल स्पोर, जू स्पोर बनते हैं, मोटाइल स्पोर, जू स्पोर, वो एब्सेंट होते हैं। एसेक्सुअल स्पोर एब्सेंट होते हैं किसमें? रेड एल्गी के अंदर। क्लियर? अब मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि भाई रेड एल्गी में फिर लास्ट में एनसीईआरटी में लाइन दे रखी है कि फिर उगेमी, उगेमस, उगेमी कैसे होती है रेड एल्गी के अंदर, उगेमी कैसे हो रही है? तो रेड एल्गी में उगेमी कैसे हो रही है मैं आपको बताना चाहता हूं कि वहां पर मेल सेक्स ऑर्गन होता है स्पर्मेसिया, स्पर्मेटा स्पर्मेसिया ऐसे इस फॉर्म में, और ये आपकी होती है फीमेल के लिए ट्राइकोगाइन, ट्राइकोगाइन होती है ऐसे। स्पर्मेसिया से रिलीज होता है मेल, और ये इससे नॉन मोटाइल होता है, इससे फ्यूज होता है, म्यूसिलेज होता है, और अंदर ऐसे टच होकर इस एग सेल से आकर क्या हो जाता है, फ्यूज हो जाता है। तो उगेमी तो होती है बट वहां कोई मोटाइल स्ट्रक्चर नहीं है। तो रेड एल्गी के पूरे लाइफ पैटर्न में कभी भी कोई मोटाइल स्ट्रक्चर होती ही नहीं है। क्लियर? अब यहां पर आप देखो मेल गैमेट आर फ्लैजिलेटेड, तो स्पायरोगायरा में तो हंड्रेड परसेंट नॉन फ्लैजिलेटेड होते हैं। क्लियर? तो ये तो हो ही नहीं सकता। और एनाबिना में कोई पॉसिबिलिटी नहीं है, एक्टोकार्पस में, और पोलिसाइफोनिया, तो पोलिसाइफोनिया में भी आप जानते हो कि ये रेड एल्गी है पोलिसाइफोनिया, तो यहाँ कोई मोटाइल नहीं। देखो स्पायरोगायरा में नॉन फ्लैजिलेटेड आइसोगेमी होती है, तो नॉन मोटाइल दोनों ही गैमेट क्या होते हैं, नॉन मोटाइल होते हैं। पोलिसाइफोनिया रेड एल्गी, तो रेड एल्गी की लाइफ में कोई मोटाइल स्ट्रक्चर ही नहीं होती है, करेक्ट। एनाबिना बीजीए की लाइफ में कोई मोटाइल स्ट्रक्चर ही नहीं होती है, तो फिर क्या होगा, Ectocarpus, brown algae Ectocarpus. तो according this answer will be four. Clear? Next, next question number one forty one, in which of the following gametophyte is not independent and free living. मैंने भी आपको बता ही दिया कि निम्न में से युग्मोद्भिद स्वतंत्र जीवी किसमें नहीं होगा। देखो फिलामेंटस कुछ एल्गी और सॉरी फिलामेंटस एल्गी, उसके बाद ब्रायोफाइट्स, ब्रायोफाइट का डोमिनेंट फेज मैंने आपको बताया कि ब्रायोफाइट का डोमिनेंट फेज क्या होता है, गैमेटोफिटिक होता है और फ्री लिविंग होता है। ठीक है, तो ब्रायोफाइटा में तो वैसे ही ये डोमिनेंट हो गया, फ्री लिविंग हो गया। उसके बाद आप जानते हो टेरिडोफाइटा में मैन प्लांट बॉडी तो स्पोरोफिटिक होता है, लेकिन जब main plant sporophytic root stem leaves sporophylls sporangia spore mother cell spore बनते हैं, तो स्पोर के जर्मिनेशन से प्रोथैलस, जो गैमेटोफिटिक कई बार क्वेश्चन आ चुका है, gametophytic of pteridophyte is prothallus. तो जो प्रोथैलस होता है फ्री लिविंग होता है, मल्टीसेलुलर होता है, ग्रीन होता है, फ्री लिविंग होता है, और उसका अपना इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस होता है, इसलिए टेरिडो में भी फ्री लिविंग गैमेटोफिटिक। उसके बाद जो जिम्नो और एनजीओ है वहां पर मैन प्लांट बॉडी स्पोरोफिटिक होता है टू एन, और root stem leaf highly organised sporophytic body organisation होता है। और अल्टरनेट वे में जो गैमेटोफिट रिड्यूस आते हैं एंजियोस्पर्म में तो टू थ्री सेल मेल गैमेटोफाइट और सेवन एट सेल फीमेल गैमेटोफाइट, वो हंड्रेड परसेंट पेरेंट स्पोरोफाइट पे ही होते हैं और डिपेंडेड होते हैं। तो जिम्नो और एनजीओ के अंदर ब्रायो टेरिडो की तरह, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा की तरह जिम्नो और एनजीओ में गैमेटोफिटिक फ्री लिविंग नहीं होता है, डिपेंडेड होता है। क्लियर? तो यहां पर आपका आंसर होगा कि किसमें युग्मोद्भिद स्वतंत्र रहने वाला नहीं होता है, तो पाइनस में नहीं होगा, जिम्नोस्पर्म है। फ्यूनेरिया, यहां हिंदी गलत कर रखी है, तो फ्यूनेरिया में होगा, क्लियर, मार्केंसिया में होगा, टेरिस में होगा, क्योंकि ये दो ब्रायोफाइटा एक टेरिडोफाइटा, पाइनस में नहीं होगा। According this answer will be first. Next question number 142, read the following five statement A to E and select the option with all correct statement. Correct के साथ आपको तो देखो खतन ए से एक अपन पढ़ना है, ए से E. Mosses and lichen are the first organism to colonize on bare rock. And moss और लाइकेन किसी नग्न चट्टान पर बसने वाले सबसे पहले जीव होते हैं, करेक्ट ऑप्शन है। पाइनियर प्लांट इकोलॉजिकल सेक्शन में आप पढ़ते हो कि सबसे पहले लाइकेन, क्रस्टोज लाइकेन, फिर फोलियोज लाइकेन, जो पाइनियर प्लांट्स थे, उन्होंने बेर रॉक पे इन्वेजन किया, ऑर्गेनिक एसिड सिक्रेट किया, रॉक्स की विदरिंग हुई, उसके बाद कुछ उन लाइकेन की डेथ हुई तो ऑर्गेनिक मैटर बना, तो सोइल फॉर्मेशन हुआ, और ऐसे ऐसे फिर हायर प्लांट को आप जानते हो कि आना बढ़ावा मिला। यस, तो आप समझ रहे हैं कि स्टेटमेंट ये करेक्ट है। सेलेजिनेला इज होमोस्पोरस, आप हंड्रेड परसेंट जानते हो सेलेजिनेला टेरिडोफाइट है, लेकिन हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट है। जो लाइकोप्सिडा क्लास में आता है, लाइकोप्सिडा में एक ही मेंबर सेलेजिनेला जो हेटेरोस्पोरस है, लाइकोपोडियम होमोस्पोरस है। तो ये आपका रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया, सेकंड स्टेटमेंट आपका रॉन्ग हो गया। Clear? Coralloid root in Cycas है वैम, गलत बात होगी, कोरेलॉइड रूट में वैम नहीं होता, कोरेलॉइड रूट तो स्पेशलाइज रूट है जो बीजीए के साथ एसोसिएशन शो करती है। क्लियर? तो आप समझ रहे हैं कि ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग हो गया। Main plant body in bryophyte is gametophyte where in pteridophyte is sporophytic, सही है। अब मैंने बताया कि डोमिनेंट फेज जो ब्रायोफाइट है वो गैमेटोफिटिक होता है और डोमिनेंट फेज जो होता है टेरिडो का वो स्पोरोफिटिक होता है। हाँ, ब्रायो में गैमेटोफिटिक मैन और स्पोरोफिटिक डिपेंड है गैमेटो पे, लेकिन टेरिडो में मैन स्पोरोफिटिक गैमेटोफिटिक डिपेंड नहीं है किस पर, स्पोरोफिटिक पर। क्लियर? तो ये आपका ये ऑप्शन करेक्ट है। In gymnosperm male and female gametes are present within sporangia located in sporophytic, सही बात है। जो माइक्रोस्पोरेंजिया मेगास्पोरेंजिया में उसी में मेल गैमेट और फीमेल गैमेटोफाइट आपका बनेगा, तो आप समझ रहे हैं कि ये करेक्ट है। और इसके अकॉर्डिंग आपका आंसर आपका हो जाएगा ए, डी और ई। तो तीन ऑप्शन आपके करेक्ट हो गए, ए, डी और ई। तो ए डी का एक ही पेयर है, बाकी देखो इसके अंदर आपका बी, जो गलत है, इसमें अपना बात रहे आपका सी जो गलत है, और इसमें आपका आप समझ रहे फिर बी आपका आंसर आ गया। तो according this question answer will be first. Next question number 143, chromatophore take part in, वही बात आ गई कि भाई जो फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया होते हैं उनमें क्लोरोप्लास्ट तो पॉसिबल है नहीं, और फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया में मेम्ब्रेनस एक्सटेंशन होते हैं, झिल्ली के प्रसार होते हैं और वहां पिगमेंट बिखरे होते हैं जिनको आप कहते हो क्रोमेटोफोर। क्या कहते हो? क्रोमेटोफोर। तो आप समझ पा रहे हैं कि वो किसमें हेल्प है? फोटोसिंथेसिस में ये। तो according this answer will be first. Next question number 144, select the wrong statement, गलत कथन को अपना चुनना है। The viroid were discovered by DJ Ivanovsky, तो फर्स्ट स्टेटमेंट हंड्रेड रॉन्ग है, क्योंकि वायरॉइड को किसने खोजा? टीओ डाइनर ने, और वायरॉइड तो free S S R N A है, आपको पता है, free S S R N A है, इन्फेक्शन नेचर के हैं और लोअर लो मोलिकुलर वेट होता है उनके आरएनए का। क्लियर? तो वो वायरस की डिस्कवरी की थी इवानोव्स्की ने, तो, तो ये गलत हो गया। W M Stanley so that virus could be crystallize, correct है। The term contagium vivum fluidum coined by M W Beijerinck के, करेक्ट है। Mosaic disease in tobacco and AIDS in human being caused by virus, ये भी करेक्ट है। तो according this question answer will be first. Clear? Next question number 145, cell wall is absent in, किसमें कोशिका भित्ति का अभाव होता है? तो आप जानते हो कि एस्परजिलस फंजाई है, सेल वॉल प्रेजेंट है, फ्यूनेरिया मोस है, प्लांट है, ब्रायोफाइट से रिलेटेड है, प्रेजेंट है, नोस्टोक बीजीए है, प्रेजेंट है, बैक्टीरिया है। माइकोप्लाज्मा, आप जानते हो माइकोप्लाज्मा एक ऐसा ग्रुप है जो simplest smallest prokaryotic cell wall-less organism है, cell wall-less simplest smallest prokaryotic organism, और सबसे स्मॉलेस्ट लिविंग सेल है माइकोप्लाज्मा। क्लियर? तो माइकोप्लाज्मा यहां पर आंसर होगा, answer will be third. Clear? Next question number 146, the structure that help some bacteria to attach the rock and और होस्ट टिश्यू। मैं आपको बार बार बताना चाह रहा हूं कि जो प्रोटोप्लाज्म आउटर होता है बैक्टीरियम सेल की, फ्लैजिला जो मूवमेंट में हेल्प करेगा, पिलाई जो कॉन्जुगेशन में हेल्प करेगी, और फिम्ब्री जो फिम्ब्रिन प्रोटीन की होती है, जीनोमिक डीएनए फॉर्म करता है फिम्ब्री, तो फिम्ब्री अटैच होस्ट टिश्यू या रॉक से अटैचमेंट पे हेल्प करेगी फिम्ब्री। तो यहां पर आंसर will be second. और मैं आपको पूरा आउटर ग्रोथ डायग्राम के थ्रू बता चुका हूं कि फ्लैजिला क्या है, पिलाई क्या है और फिम्ब्री, फिम्ब्री क्या है। क्लियर? तो according answer will be second. Next question number 147, Which one is a wrong statement, निम्न कौन सा कथन गलत है? तो brown algae have chlorophyll A and C and fucoxanthin, बिल्कुल करेक्ट है। ब्राउन एल्गी में पिगमेंट क्लोरोफिल ए तो यूनिवर्सल है ही, बाकी सी और फ्यूकोजेंथिन, और फ्यूकोजेंथिन एक्सेस अमाउंट से वो ब्राउन कलर में अपीयर होते हैं। क्लियर, तो स्टेटमेंट फर्स्ट करेक्ट है। Archegonia are found in Bryophyta, Pteridophyta and gymnosperm, ये भी करेक्ट है क्योंकि आर्किगोनिया का फर्स्ट ग्रुप ब्रायोफाइटा सबसे एडवांस होती है, फ्लास्क शेप, फिर टेरिडोफाइटा में भी आर्किगोनिया होती है, नेक एनल सेल वन टू होती है, फिर आप जान जिम्नोस्पर्म में नेक एनल सेल तो नहीं होती, लेकिन आर्किगोनिया प्रेजेंट है। तो लास्ट ग्रुप आपका जिम्नोस्पर्म में, एनजीओ में नहीं होती, जबकि एन थ्री का लास्ट ग्रुप क्या है, टेरिडोफाइटा, तो ये करेक्ट है। म्यूकर हैज बाइफ्लैजेलेटेड जूस्पोर, ये गलत है। देखो फाइकोमाइसिटीज में दो सब क्लास है, ऊमाइसिटीज, ऊमाइसिटीज में जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, एसेक्सुअल स्पोर बनते हैं, वो आपके बनते हैं zoospore, motile spore, motile asexual spore, zoospore, ऐसे जूस्पोरेंजिया में बनते हैं वो, ये जूस्पोरेंजिया में, क्लियर, इनसाइड एंडोजीनसी। लेकिन एक आपकी सब क्लास है इसमें जाइगोमाइसिटीज, जाइगोमाइसिटीज जिसमें आपका आता है म्यूकर और राइजोपस। तो जाइगोमाइसिटीज में आप जानते हो स्पोरेंजियोस्पोर बनते हैं, ये स्पोरेंजिया होती है, ये यहाँ पे कोलुमेला आपका होता है, और यहाँ स्पोरेंजियोस्पोर में, स्पोरेंजियोस्पोर में स्पोर्स होते हैं, स्पोरेंजियोस्पोर जो नॉन मोटाइल होते हैं, endogenous in origin but non motile होते हैं। और एनसीईआरटी में लिख भी रखा है कि फाइकोमाइसिटीज में दो एसेक्सुअल स्पोर हैं, मे बी मोटाइल और नॉन मोटाइल। तो मोटाइल आपके जूस्पोर होते हैं जो किसमें होते हैं, उमाइसिटीज में, और नॉन मोटाइल आपके होते हैं एप्लेनोस्पोर या स्पोरेंजियोस्पोर, वो आपके होते हैं जाइगोमाइसिटीज में। इसलिए म्यूकर में कभी फ्लैजिलेटेड नहीं हो सकते, रॉन्ग स्टेटमेंट है, क्लियर। और haploid endosperm is typical, typical feature of gymnosperm. जानते हो जिम्नोस्पर्म में भ्रूणपोष, एंडोस्पर्म क्या होता है, हैप्लोइड बिफोर फर्टिलाइजेशन फॉर्म होता है, तो ये करेक्ट स्टेटमेंट है। तो according this question answer will be third, clear. Next question number 148, choose the wrong statement, गलत कथन को चुनिए। तो yeast is unicellular and useful in fermentation, बिल्कुल सही है। आपको मैंने बताया था कि नॉन माइसियल फंजाई है, यूनिसेलुलर फंजाई है, शुगर फंजाई है, फर्मेंटेशन फंजाई है। तो यीस्ट आप समझ रहे हैं कि यूनिसेलुलर फंजाई है, फर्मेंटेशन है, तो करेक्ट स्टेटमेंट हो गया। Penicillin is multicellular and produce antibiotic, सही है, पेनिसिलिन नोटेटम से पेनिसिलियम एंटीबायोटिक ऑब्टेन हुई, clear. Neurospora use in study of biochemical genetics, ये बहुत अच्छा था। अभी आपको बताया था मैंने प्रीवियस क्वेश्चन में कि भाई Neurospora Drosophila plant kingdom, clear, और न्यूरोस्पोरा पर one gene one enzyme concept Beadle और टेटम, क्लियर, तो ये भी करेक्ट है। और मोरिल एंटरफल are poisonous mushroom, गलत, ये मशरूम है ही नहीं पहली बात तो। मोरिल टफ बफल एस्कोमाइसिटीज से रिलेटेड है और ये मोस्ट डिलीशियस, बहुत सुस्वादु और एडिबल, खाने योग्य है। क्लियर? तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया, आपसे गलत खतरा नहीं पूछा है, so answer will be 4। Clear? Next question number 149, in which group of organisms the cell wall form two thin overlapping cell which fit together. जीवों के कौन से समूह में कोशिकाओं की कोशिका भित्ति एक दूसरे से अतिव्यापित होकर संयोजित होते हैं? आपको पता है कि समुद्र के जो प्रमुख उत्पादक हैं, चीफ प्रोड्यूसर हैं, वो क्राइसोफाइट हैं। क्राइसोफाइट डायटम है। आपको भी पता है कि डायटम जो वाटर सरफेस होता है उस पर फ्लोट करते हैं, तो ये बहुत ही माइक्रोस्कोपिक सेल्स होती हैं जो वाटर सरफेस पे फ्लोट करती हैं और पैसिवली फ्लो करती है वाटर करंट के साथ, पैसिवली फ्लो। और cells which flow passively with water currents known as plankton, तो फाइटोप्लैंक्टन। क्लियर? फाइटोप्लैंक्टन टर्म समझना आपको जरूरी था। और ये चीफ प्रोड्यूसर है, मैक्सिमम सनलाइट को कैप्चर करते हैं, तो सबसे ज्यादा फोटोसिंथेसिस 70-80% ये शो करते हैं। कौन? फाइटोप्लैंक्टन, ये क्राइसोफाइट डायटम। अब आपको मैं डायटम क्राइसोफाइट की सेल स्ट्रक्चर बता दूं। यूनिसेलुलर है, यूकैरियोटिक ऑर्गेनाइजेशन है, first of all cell wall है, तो इनकी cell wall soap box like है, साबुन की डिब्बे की तरह। सेल वॉल में दो थिक्का होती है, ये अपर एपिथिका होती है, एपिथिका अपर, और ये आपकी होती है लोअर हाइपोथिका होती है, हाइपोथिका। और ये जहां आप जानते हो कि ओवरलैपिंग करती है वो गर्डल है, और इसमें न्यूक्लियस आपका होता है टू एन। क्लियर? तो ये डायटम सेल है सोप बॉक्स लाइक, जिसमें आपको अच्छे से बता दी कि two thin overlapping cell, two thin overlapping cell which fit together, दोनों फिट होते हैं, तो ये आपका है डायटम क्राइसोफाइट्स। तो according this question answer will be second. Clear है? अब next question number 150, the imperfect fungi which are decomposer of litter and help in mineral cycling belong to. अपूर्ण कवकों का समूह जो कचरे का विघटन करके खनिज चक्रण में सहायता करता है, किससे संबंधित होगा? मैं आपको अच्छे से बता चुका हूं कि फंजाई में एक ग्रुप है जिनमें perfect stage of sexual reproduction known नहीं है, ज्ञात नहीं है। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की परफेक्ट स्टेज ज्ञात नहीं है, वो फंजाई का ग्रुप है फंजाई इंपरफेक्टी ड्यूटेरोमाइसिटीज। और ड्यूटेरोमाइसिटीज क्या करते हैं, जो लीटर होता है, जो कचरा होता है, अपरद होता है, उसको डिकम्पोज करके मिनरल साइक्लिंग में हेल्प करते हैं। वो अपशिष्ट पदार्थों पे या कचरे पे ग्रो करते हैं। तो जैसे बहुत सारे आपके ड्यूटेरोमाइसिटीज मेंबर होते हैं, तो यहाँ पर आंसर होगा second, answer will be second. Clear?
Next question number 151, which the following are most suitable indicator of SO2 pollution in the environment? निम्न में कौन सा SO2 प्रदूषण के अच्छे सूचक है? तो आपको अच्छे से पता है कि जो लाइकेन होते हैं वो SO2 pollution वाले एरिया में ग्रो ही नहीं कर सकते हैं लाइकेन, क्लियर। और बहुत अच्छा आप जानते हो कि वो सूचक है, तो यहाँ पर आपका होगा फंजाई, लाइकेन, तो according this answer will be second, clear. और ये तो कोनिफर तो आराम सर्वाइव कर सकते हैं, एल्गी भी सर्वाइव कर सकते हैं, तो आप समझ रहे हैं कि आंसर क्या होगा, second. Next question number, question number 152, clear. तो nomenclature governed by certain universal rule, which one of the following is contrary to the rules of nomenclature. नाम पद्धति कुछ विशेष सार्वजनिक मान्य नियमों द्वारा निर्धारित होती है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन नाम पद्धति नियमों के विरुद्ध है? भाई जो बाइनोमियल नोमेनक्लेचर है, father of binomial nomenclature Carolus Linnaeus ही है, और उसके बाद और भी टेक्निक आईसीबीएन, आईसीजेडएन और आए, उसमें आपको अच्छे से दे रखा है कि जो भी Biological नेम है या साइंटिफिक नेम है ओरिजिनेट इन लैटिनो लैंग्वेज या derived from by Latinization of other languages, yes. और फिर आपने कहा कि जो Biological नेम है they printed in italics if they hand written separately underlined, clear. और साइंटिस्ट का नाम एब्रीवेटेड फॉर्म में, जैसे मैंगो का Biological नेम है मेंजीफेरा इंडिका, तो मेंजीफेरा इंडिका ये जीनस को डिनोट करता है, फर्स्ट लेटर कैपिटल हो गया, ये स्पेसिफिक एपिथेट को फर्स्ट लेटर स्मॉल हो गया। अब अगर अपन हैंड रिटन करेंगे सेपरेट अंडरलाइन, वरना इटैलिक में तिरछे छपे होंगे, क्लियर। और आगे साइंटिस्ट का नाम इसी से आगे लिन शॉर्ट में, लिन शॉर्ट में अपन एब्रीवेटेड फॉर्म में अपन लिख देंगे। अब देखो यहाँ पर क्या है, the first word in biological name represent the genus name and the second is a species epithet, 100% correct, clear. The names are written in Latin and are italicized, मतलब लैटिन भाषा में और तिरछे अक्षरों में इटैलिक्स में होंगे वो, क्लियर, करेक्ट है। When written by hand the name are to be underlined, separately underlined होंगे, करेक्ट है। Biological name can be written in any language, ये गलत हो गया कि Biological नेम को किसी भी लैंग्वेज में लिखा जा सकता है, तो 100% रॉन्ग हो गया, क्लियर। Biological नेम को ओनली लैटिन भाषा में और अदर लैंग्वेज में तो उसको लैटिनाइज कर दिया जाएगा, क्योंकि लैटिन डेड लैंग्वेज है, उसमें एक्सेप्शन नहीं है, और सिंगल स्पेलिंग का मीनिंग सिंगल ही होता है उसमें, क्लियर। तो according this question answer will be 4, जो रॉन्ग स्टेटमेंट है, क्लियर। बहुत अच्छा क्वेश्चन है और एनसीईआरटी बेस्ड है, बहुत अच्छे से आप स्टडी करें, क्लियर। नेक्स्ट Next question number 153, which of the following statement is wrong for viroid. Viroid के लिए इनमें से गलत कौन सा है? विरोइड का क्वेश्चन पहले भी आ गया कि विरोइड वायरस से डिफर होते हैं, only free S S R N A है और प्लांट को इन्फेक्ट करते हैं, उनके आरएनए का लो मोलिकुलर वेट होता है अदर वायरसेस के कंपैरिजन में, कैप्सिड उनमें नहीं होता, लैक होता है। तो आप जानते हो कि they are smaller than virus, correct है। दे कोज इन्फेक्शन, करेक्ट है। Their RNA is of high molecular weight, ये रॉन्ग हो गया, लो मोलिकुलर वेट का होता है। Clear. They lack protein coat capsid, उनमें अभाव होता है कैप्सिड का, तो ये करेक्ट है। तो according this question answer will be third. Clear. Next question number 154, the primitive prokaryotes responsible for the production of biogas from the dung of ruminant animal include the. आप भी जानते हो कि प्रोकैरियोट्स में सबसे प्रिमिटिव, मोस्ट प्रिमिटिव आपके हैं archaeobacteria, then eubacteria, bacteria, cyanobacteria. तो जो आर्कियोबैक्टीरिया उसमें थ्री ग्रुप हैं एक्सट्रीम कंडीशन बेसिस पे। आर्कियोबैक्टीरिया में थ्री ग्रुप्स हैं। आ, सबसे पहले आपका थर्मोएसिडोफिल, हेलोफिल्स, मिथेनोजेंस, जो मार्स रीजन में होते हैं या फिर रुमेन नो रुमेन कैटल्स के रुमेन में, जो रुमेनोकोकस अपन बोलते हैं, जो बायोगैस प्रोडक्शन के लिए रेस्पॉन्सिबल है। तो according this question answer will be second, methanogens. Clear. तो next, one of major component of cell wall of the most fungi is, अधिकतर कवकों में कोशिका भित्ति का एक प्रमुख अवयव कौन सा है? आपको अच्छे से पता है कि मोनेरा इन बैक्टीरिया एक किंगडम है और फंजाई एक किंगडम है। इन दोनों किंगडम में सेल वॉल प्रेजेंट होती है लेकिन नॉन सेलुलोजिक होती है। मोनेरा में बैक्टीरिया में पेप्टिडोग्लाइकेन की और फंजाई में काइटिन की सेल वॉल होती है। अब यहाँ आपसे पूछा है कि अधिकतर कवकों में कोशिका भित्ति का प्रमुख अवयव कौन सा होता है? काइटिन ही। कुछ में एक ऊमाइसिटीज मेंबर में सेलुलोज, बाकी आप जानते हो कि <clears throat> fungi में मेनली फंगल सेलुलोज जो काइटिन के लिए रिप्रेजेंट होता है, तो फंजाई में काइटिन का ही सेल वॉल होता है। तो according this question answer will be 4। Clear. Next question number 156, which one of the following statement is wrong? कौन सा कथन गलत है? फिर वही इनमें से अपना गलत कथन छांटना है, गलत कथन को सेलेक्ट करना है। तो ध्यान से सुने बेटा, golden algae are also called desmid, तो डायटम डेस्मिड ये आप जानते हो गोल्डन एल्गी होते हैं। क्लियर। और एक correct statement. Eubacteria, eubacteria also called false, ये गलत बात है। ट्रू बैक्टीरिया होते हैं, you bacteria true bacteria होते हैं, जिसमें बैक्टीरिया और साइनो बैक्टीरिया होते हैं। Bacteria sole member of Monera है, तो ट्रू बैक्टीरिया होते हैं। फैल्स ये रॉन्ग स्टेटमेंट है। और phycomycetes are also called algal, मैंने बार बार आपको समझा दिया था कि फाइकोमाइसिटीज एक्वेटिक होते हैं कुछ, और फाइकोमाइसिटीज एसेप्टेट मल्टीन्यूक्लिएट होते हैं। तो कुछ म्यूसिलेज कवरिंग होती है, तो फाइकोमाइसिटीज को आप एल्गल फंजाई बोलते हैं। तो ये 100% क्या हो गया, करेक्ट स्टेटमेंट हो गया। और cyanobacteria also called blue green algae, तो साइनोबैक्टीरिया बीजीए भी बार बार अपन कह रहे हैं, ये भी करेक्ट स्टेटमेंट हो गया। तो according this question answer will be second. Clear. Next question number 157, which of the following would appear as the pioneer organism on bare rock. ये क्वेश्चन भी बार बार आ रहा है भाई। जो नग्न चट्टानों पर पायनियर के रूप में क्रस्टोज लाइकेन आती है, परपटी में सेवाक क्रस्टोज लाइकेन जो बिल्कुल हॉरिजॉन्टल क्षैतिज फैलाव दर्शाती है और वो ऑर्गेनिक एसिड सिक्रेट करती है, तो विदरिंग भी होती है, फिर डेथ होती है, फिर फोलियोज लाइकेन, फिर मोसेज आते हैं। तो अकॉर्डिंग this question कई बच्चे कहते हैं सर लीव जानते लाइकेन मोस भी लाइकेन अगर हम सक्सेशन पढ़ें तो जो सीरियल कम्युनिटी होती है, कम्युनिटी के बाद कम्युनिटी, तो पहले क्रस्टोज लाइकेन, फिर फोलियोज लाइकेन, फिर आप जानते हो कि मोसेज पॉलीट्राइकम, फिर हर्ब, फिर आगे की प्रोसेस होती है। तो यहाँ मोस्ट करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा 4, lichen. Clear. According this question answer will be 4। Next question number 158, in bryophytes and pteridophytes transport of male gametes require. आपको अच्छे से पता भी, अब मैंने आपको बताया था कि देखो मैं आपको पहले ये बताना चाहता हूं कि भाई एक टाइम था कि जब एम्ब्रियो नहीं था थैलोफाइटा में, फिर एम्ब्रियोफाइटा आए, एम्ब्रियोफाइटा में ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। तो ब्रायो टेरिडोफाइटा में आपकी होती है जूडियोगेमी। जूडियोगेमी क्या होती है कि ब्रायो और टेरिडोफाइटा में जो एंथ्रीडिया से एंथ्रेजोइड मेल गैमेट होता है, ब्रायोफाइटा का जो एंथ्रे मेल गैमेट है वो कोमा से बाइफ्लेजिलेटेड होता है, जो वाटर में मूव करता हुआ आर्किगोनिया सिक्रेट करती है, तो कीमोटैक्टिक मूवमेंट करता हुआ एग सेल से अगर फ्यूज होता है। और टेरिडोफाइटा में भी स्पिन मल्टीफ्लेजिलेटेड होता है, जूडियोगेमी शो करता है। तो ब्रायोफाइटा टेरिडोफाइटा को फर्टिलाइजेशन के लिए वाटर एसेंशियल है, जबकि जिम्नोस्पर्म एंजियो स्पेशली एंजियोस्पर्म में सिफोनोगेमी होती है। साइफोनोगेमी, साइफोनोगेमी का मीन होता है कि जो माइक्रोस्पोरेंजियम या एंथर की पोलन सैक है, माइक्रोस्पोरेंजियम या एंथर की जो पोलन सैक है वहां से मेल गैमेटोफाइट या जो पोलन ग्रेन रिलीज होगा और वो स्टिग्मा, जैसे एंजियोस्पर्म स्टिग्मा पर, फिर पोलन ट्यूब के थ्रू हो जाएगा, यहाँ पर पोलन ट्यूब के थ्रू, उसको सिफोनोगेमी बोलते हैं। तो वहां वाटर की रिक्वायरमेंट इसेंशियल नहीं है। क्लियर? तो आप समझ रहे हैं कि भी वहां तो फिर पोलिनेशन एक प्रोसेस होती है, उसमें तो एबायोटिक वाटर और एयर और बायोटिक में इंसेक्ट ही होते हैं, लेकिन जिम्नोस वो ब्रायो टेरिडोफाइटा में मेल गैमेट के ट्रांसफर के लिए किसकी रिक्वायरमेंट होती है? वाटर की इसेंशियल। तभी उनका पृथ्वी पर वितरण सीमित है, वो लिमिटेड रेंज में ही है। क्लियर? तो according this answer will be third.
Question number next, question number 159, select the correct statement. अब आपको सही कथन को चुनना है, क्लियर। तो देखो Salvinia, Ginkgo and Pinus all are gymnosperm, ये फर्स्ट स्टेटमेंट ही रॉन्ग हो गया क्योंकि साल्विनिया एक हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट है, गिंगो एंड पाइनस चलो ये जिम्नोस्पर्म है। Sequoia is one of the tallest, तुम जानते हो पूरे विश्व का टालेस्ट ट्री है सिकुआ, रेडवुड ट्री, बड़ा one thirty, one hundred thirty metre. तो ये करेक्ट स्टेटमेंट है। The leaves of gymnosperm are not well adapted to extreme of climate, कि अनावर्त बीजी पादपों की पत्तियां जलवायु की चरमता के लिए अनुकूलित नहीं होती, होती है। निडल लाइफ, पाइनस में निडल लाइफ होती है और थिक क्यूटिकल होती है, एक्सट्रीम कंडीशन के लिए वो एडेप्टेड होती है। तो ये आपका स्टेटमेंट क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। और जिम्नोस्पर्म आर बोथ होमोस्पोरस है, गलत बात हो गई। टेरिडोफाइटा मोस्ट ऑफ होमोस्पोरस और कुछ हेटेरोस्पोरस हैं। जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म तो हंड्रेड परसेंट टोटली क्या है, हेटेरोस्पोरस है। माइक्रोस्पोरेंजिया, मेगास्पोरेंजिया, माइक्रोस्पोर, मेगास्पोर, फिर मेल गैमेटोफाइट, फीमेल गैमेटोफाइट, तो हंड्रेड परसेंट हेटेरोस्पोरस है जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। क्लियर। तो ये फोर भी रॉन्ग हो गया। तो यहाँ पर करेक्ट आपका आंसर है second, answer will be second, क्यों आपसे पूछा है करेक्ट स्टेटमेंट। क्लियर है? तो आंसर आपका क्या होगा, second. Next question number 160, which among the following are the smallest living cell known as without a definite cell wall, pathogenic to plant as well as animal and can survive without oxygen। अभी आपको मैंने बताया था कि अर्थ के ऊपर सबसे simplest, smallest, cell wall-less prokaryotic cell जो आपकी है स्मॉलेस्ट लिविंग सेल है माइकोप्लाज्मा, विदाउट ऑक्सीजन सर्वाइव कर सकता है। और माइकोप्लाज्मा पैथोजेनिक है, कुछ हेटेरोट्रोप है, कुछ सब पैथोजेनिक है, और माइकोप्लाज्मा प्लांट और एनिमल दोनों में डिजीज कर सकता है, आप समझ सकते हैं। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा, answer will be second mycoplasma, NCERT में दे रखा है। Next question number 161, an example of colonial algae, निहोई शैवाल का उदाहरण बताओ। तो आपको मैं बार बार बता चुका हूं कि ग्रीन एल्गी के अंदर यूनिसेलुलर फॉर्म भी है, कॉलोनियल फॉर्म भी है और फिलामेंटस अनब्रांच फॉर्म भी है। जो ग्रीन एल्गी के अंदर कॉलोनियल फॉर्म है तो चाहे यूनिसेलुलर फॉर्म है तो भी फ्लैजिलेटेड नॉन फ्लैजिलेटेड है, फ्लैजिलेटेड और नॉन फ्लैजिलेटेड। और जैसे, और मैं आपको बताऊं कि क्लेमाडोमोनास फ्लैजिलेटेड है। क्लियर। आपको मैं बताना चाहता हूं कि जो ग्रीन एल्गी उसमें कॉलोनियल फॉर्म होती है तो मोटाइल और नॉन मोटाइल, मोटाइल कॉलोनी होती है एक, जिसमें सभी cells, all cells have fix shape, size और नंबर, नंबर भी सेल्स का फिर फिक्स होता है इस कॉलोनी के अंदर। तो ये जो राउंडेड, ये राउंडेड बाइफ्लैजिलेटेड सेल्स की ये कॉलोनी जो आपकी बनती है, ये आपकी होती है मोटाइल कॉलोनी, और ये रोलिंग बॉल लुढ़कनी गेंद की तरह होती है, और यहाँ पर अंदर डॉटर कॉलोनी भी बनती है, तो इसको आप कहते हो Volvox. Volvox rolling ball, rolling ball लुढ़कनी गेंद। और सभी सेल्स शेप और साइज में डेफिनेट शेप और साइज की होती हैं, नंबर में फिक्स होती हैं, तो फिर आप जानते हो कि इसको आप कहते हो सिनोबियम। ये क्वेश्चन भी अच्छा, सिनोबियम, तो ये वोल्वोक्स है साहब। क्लियर। अब यहाँ पर आप देखना चाहते हैं वोल्वोक्स, फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट है। यूलोथ्रिक्स तो आप जानते हो कि फिलामेंटस अनब्रांच्ड है, होल्ड फास्ट होती है। स्पायरोगायरा भी फिलामेंटस अनब्रांच है, क्लोरेला यूनिसेलुलर फॉर्म है, तो यहाँ पर कॉलोनियल फॉर्म क्या होगी, वोल्वोक्स। साइज और फॉर्म में से क्वेश्चन है एल्गी में से, तो according this question answer will be first. Next question number 162, zygotic meiosis characteristic of युग्मनज अर्धसूत्री विभाजन किसका विशेष लक्षण? मैंने आपको बताया था कि अर्थ के ऊपर तीन टाइप के मियोसिस होते हैं, आप सेल डिवीजन में पढ़ोगे। Initial meiosis, zygotic meiosis, intermediate में स्पोरिक मियोसिस, जो ब्रायोटेरिडो में स्पोर मदर सेल में स्पोरिक मियोसिस, और गैमेटिक मियोसिस एनिमल्स में, या टू एन जो ऑर्गेनिज्म होगा एनिमल टू एन ही होते हैं, डिप्लॉइड ही होते हैं। अब मान लो कोई यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, एक सिंगल सेल है और वो भी हैप्लोइड है, तो सिंगल सेल और हैप्लोइड है, सिंगल सेल है और क्या है, हैप्लोइड। अब क्या हैप्लोइड सेल मियोसिस पॉसिबल है? नहीं पॉसिबल है, was not possible, yes और नो। अब आप जानते हो कि इसमें अगर गैमेट बने तो माइटोसिस के थ्रू गैमेट बनेंगे, एन और एन, और दोनों गैमेट का फ्यूजन होगा तो जो जाइगोट बनेगा two N zygote, zygote form हो गया। अभी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है तो जाइगोट के तुरंत बाद रैपिडली यहां पर इसी सेल में क्या हो जाएगा, जाइगोटिक मियोसिस, और जाइगोटिक मियोसिस अगर हो जाता है तो वापस हैप्लोइड फॉर्म वापस बन जाती है, तो ये आपका लाइफ साइकिल हो जाता है हैप्लोन्टिक, हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल हो जाता है। क्लियर। और आप अच्छे से जानते हैं कि भाई स्पायरोगायरा स्पेशली जो क्लेमाइडोमोनास और स्पायरोगायरा ये हैप्लोन्टिक जाइगोटिक मियोसिस शो करते हैं। स्पायरोगायरा और स्पेशली सबसे इंपॉर्टेंट क्लेमाइडोमोनास जो हैप्लोइड है यूनिसेलुलर है, तो वो क्या शो करते हैं, हैप्लोन्टिक जाइगोटिक मियोसिस, क्योंकि ब्राउन एल्गी फिलामेंटस है तो वहां तो मोस्ट ऑफ हैप्लोडिप्लोन्टिक या डिप्लोन्टिक, फिर पोलिसाइफोन भी हैप्लोडिप्लोन्टिक, और फिर जो ब्रायो टेरेडो हैप्लोडिप्लोन्टिक, और बाद में जब रिड्यूस होता है गैमेटोफाइट रिड्यूस हो जाता है डिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल। आप पैटर्न ऑफ लाइफ साइकिल बहुत अच्छे से जरूर पढ़ें। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा क्लेमाइडो, क्योंकि फ्यूकस तो हैप्लोडिप्लोन्टिक सॉरी डिप्लोन्टिक, फ्यूनेरिया हैप्लोडिप्लोन्टिक ब्रायोफाइट है, Chlamydomonas answer, answer will be third, Marchantia भी ब्रायोफाइट है, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, थर्ड होगा। Clear. Next question number 163, life cycle of Ectocarpus and Fucus respectively are. मैं आपको बताना चाह रहा था कि लाइफ साइकिल पैटर्न इतने इंपॉर्टेंट है, और थर्ड चैप्टर जो एनसीईआरटी का इंग्लिश से बहुत अच्छे से आप अगर उसको पढ़ लें तो लाइन टू लाइन आपकी क्लियर हो जाएगी। मैंने आपसे कहा था कि अगर कोई सिंगल सेलर हैप्लोइड है तब तो माइटोसिस से गैमेट फ्यूज होते हैं, जाइगोटिक मियोसिस। डिप्लोइड है तो गैमेटिक मियोसिस और डिप्लोन्टिक। अब अगर हैप्लोइड और फिलामेंटस है तो हैप्लोइड फॉर्म कई देर तक फिर अल्टरनेट डिप्लोइड आ जाएगी, या कोई भी आ जाए अल्टरनेट इंटरमीडिएट, अगर दो इंटरमीडिएट मल्टीसेलुलर है, मैन भी मल्टीसेलुलर है तो हैप्लोडिप्लोन्टिक। और फिर अगर मैन स्पोरोफिटिक डोमिनेंट हो जाए, रिड्यूस होकर गैमेटोफिटिक एक दो सेल का बच जाए या कुछ सेल्स का बच जाए तो डिप्लोन्टिक। तो आपको मैं बताना चाह रहा हूं कि life cycle of Ectocarpus, filamentous brown algae है, एक्टोकार्पस में हैप्लोडिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल होता है और फ्यूकस में डिप्लोन्टिक। तो यहां पर क्रमशः हैप्लोडिप्लोन्टिक और डिप्लोन्टिक, तो correct answer will be second. Clear? तो आप समझ रहे हैं कि एक एक्सेप्शन है फ्यूकस का, और ये आपको लाइन दे रही है एनसीईआरटी के अंदर, और बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। क्लियर? तो 163 का आंसर क्या होगा? Second. Then next question number 164, viroid differ from viruses in having. Viroid विषाणु, अब आप समझ रहे हो कि विरोइड का क्वेश्चन कितनी बार रिपीट हो गया। तो ये जो वायरस के कैरेक्टर हैं, वायरस क्या है और inert particle outside the cell, host cell, और आप जानते हो कि सेल ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, उसके living character, non living character, और फिर virus TMV tobacco mosaic virus की स्ट्रक्चर, बैक्टीरियोफेज की स्ट्रक्चर, उनके जेनेटिक मटेरियल, और फिर आप समझते हैं विरोइड और प्रियोन। तो आप हर बार क्वेश्चन आ रहा है बेटा, तो आप समझ रहे हैं कि viroid differ from viruses having कि DNA molecule without protein coat. DNA तो होता ही नहीं, क्योंकि विरोइड में क्या होता है, S S R N A. Clear? T O Diener ने डिस्कवर किया था। RNA molecule without protein coat, with protein coat, तो ये भी रॉन्ग हो गया, ये भी रॉन्ग हो गया। RNA molecule without protein coat, ये करेक्ट आंसर हो गया। डीएनए मॉलिक्यूल विद प्रोटीन, ये रॉन्ग हो गया। According this question answer will be third. Clear? Next question number 165, select mismatch. इसमें से मिसमैच को आपको ढूंढना है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अब मैंने आपको कारा में बताया था कि अगर दोनों सेक्स एक ही प्लांट पे हो तो मोनोसियस होता है। आगे जाकर आप एंजियोस्पर्म में देखोगे, आगे जाकर आप एंजियोस्पर्म में देखोगे कि अगर एक फ्लावर, वहां फ्लोर होगा, एक ही फ्लोर में दोनों सेक्स ऑर्गन, पिस्टिल, कार्पल भी हो और स्टेमन भी हो, यानी मेल सेक्स ऑर्गन भी हो, फीमेल भी हो, तो बाइसेक्सुअल फ्लोर होगा। क्लियर? अब फिर अगर फ्लोर में एक ही टाइप का सेक्स ऑर्गन होगा, आइदर स्टेमिनेट और पिस्टिलेट, तो ये जो फ्लावर है ये फ्लोर यूनिसेक्सुअल है, स्टेमिनेट, ये भी यूनिसेक्सुअल है, पिस्टिलेट, लेकिन एक सेम प्लांट में दोनों टाइप के फ्लावर हैं तो मोनोसियस प्लांट हो गया मेज। यूनिसेक्सुअल फ्लावर रखता है लेकिन मोनोसियस। और अगर डिफरेंट प्लांट, एक प्लांट एक ही टाइप का यूनिसेक्सुअल रखे, आइदर मेल और फीमेल, not both, तो फिर वो आपका डाइशियस प्लांट हो गया पपाया।
अब यहाँ तो फ्लोर की बात हो जाती है, लेकिन जो लोअर प्लांट है जैसे मार्केंसिया का थैलस है, तो मार्केंसिया के थैलस में एन थ्री, एन थ्री डी उसका मेल सेक्स ऑर्गन है, आर्किगोनिया फीमेल है। तो मार्केंसिया में दोनों सेम पे नहीं होते, डिफरेंट डिफरेंट पे होते हैं, तो मार्केंसिया डाइसियस है। ऐसे साइकस, साइकस में भी मेल कोन और जो मेगास्पोरेंजिया है, फीमेल कोन तो बनता नहीं, मेगास्पोरेंजिया वो डिफरेंट डिफरेंट प्लांट पे होती है, सेम पे नहीं होती है। तो साइकस भी क्या है, डाइसियस है। लेकिन पाइनस प्लांट क्या है, मोनोसियस है। क्लियर। तो मार्केंसिया, साइकस, पपाया, पपीता और डेट पाम, ये तो आपके डाइसियस हैं। और बाकी मोनोसियस सर जिनमें बाइसेक्सुअल फ्लोर है उनकी तो बात ही नहीं करते। यूनिसेक्सुअल फ्लोर में अगर दोनों फ्लोर एक प्लांट पर है तो मोनोसियस, और डिफरेंट प्लांट पर है तो डाइसियस। क्लियर। तो देखो यहाँ पर मिसमैच आपको ढूंढना है, तो साइकस डाइसियस करेक्ट है, साल्विनिया हेटेरोस्पोरस करेक्ट है, इक्विसिटम होमोस्पोरस करेक्ट है, और आप जानते हो कि पाइनस डाइसियस ये रॉन्ग है। तो according this question answer will be 4। Next question number 165, 166, sorry, question number 166, which of the following are found in extreme saline condition. तो मैंने आपसे बताया था कि जो आर्कियो बैक्टीरिया है बहुत ही ज्यादा एक्सट्रीम कंडीशन में सर्वाइव कर सकते हैं, वो बहुत ही ज्यादा हॉट स्प्रिंग, सल्फर स्प्रिंग जिनका एसिडिक पीएच होता है, पीएच दो और 80 डिग्री टेम्परेचर, और वो बहुत ज्यादा सैलाइन साल्टी रीजन डेट्स यानी हेलोपी, हेल, हेलोबैक्टर या हेलोपी, और marshy region strictly obligate anaerobe condition में मेथेनोजेंस। तो यहाँ पर देखो कि कौन चरम लवणीय दशा में पाए जाते हैं, you bacteria, cyanobacteria, mycobacteria और स्पेशली आर्कियोबैक्टीरिया। सबसे इंपॉर्टेंट आंसर यहाँ पर क्या होगा, archaeobacteria. Clear. Next question number 167, which among the following is not a prokaryote. इनमें से प्रोकैरियोट कौन नहीं है? तो आप जानते हो कि प्रोकैरियोट ऑर्गेनाइजेशन आर्कियोबैक्टीरिया, यूबैक्टीरिया, फिर बैक्टीरिया और साइनोबैक्टीरिया इनमें होता है। अब आप समझ सकते हो कि नोस्टोक साइनोबैक्टीरिया है, ओसिलेटोरिया भी साइनोबैक्टीरिया है, तो प्रोकैरियोट ऑर्गेनाइजेशन है, और माइक्रोबैक्टीरिया में बैक्टीरिया है, प्रोकैरियोट ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन सैक्रोमाइसेस ये यीस्ट है, यूनिसेलुलर फंजाई है, यूकैरियोटिक ऑर्गेनाइजेशन है, तो यहाँ यूकैरियोटिक है, तो ये नहीं है, नॉट प्रोकैरियोट। तो अकॉर्डिंग this answer is 4। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, 4 होगा। क्लियर है। Next question number 168, which one is wrongly match. निम्न से कौन सा गलत रूप से सुमेलित है? जेमा कप, जेमा यानी मार्केंसिया में, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म एक कोशिकीय जीव क्लोरेला, ये भी करेक्ट है। जानते हो कि मार्केंसिया के थैलस पे एसेक्सुअल ग्रिड बड होती हैं, जेमा कप होते हैं, आप जानते हो गेमा कप होते हैं, और, अ, unicellular chlorella unicellular green algae है, करेक्ट है। बाइफ्लेजेलेट जूस्पोर ब्राउन एल्गी, आप जानते हो कि ब्राउन एल्गी में जो एसेक्सुअल स्पोर होते हैं वो जूस्पोर होते हैं, हमेशा बाइफ्लेजेलेट होते हैं, लेटरली अटैच होते हैं, पियर सेप और हेटेरोकॉन्ट होते हैं, तो ये भी करेक्ट है।
लेकिन यहाँ पर देखो यूनिफ्लैजिलेट, मैंने कहा था ना, वो शुरू में आपको कंसेप्ट समझा दिया कि रेड एल्गी के लाइफ साइकिल में कभी भी कोई मोटाइल स्ट्रक्चर होती ही नहीं है। पहली बात तो जूस्पोर तो एब्सेंट ही होते हैं और सेक्सुअल उगेमी होती है, लेकिन वहां मोटाइल गैमेट नहीं होता है। यानी रेड एल्गी के लाइफ साइकिल में मोटाइल स्ट्रक्चर होती ही नहीं है। पोलीसाइफोनिया रेड एल्गी है और यूनिफ्लैजिलेट गैमेट बता रखा है, ये रॉन्ग बता रखा है, तो आंसर फोर होगा आपका। रॉन्गली मैच आपसे पूछा है, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 169, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। यहां पर आप देखना चाहते हैं कि हर्बेरियम की म्यूजियम कैटलॉग ये बता रखा है आपको। यहां पर आप देखें कि हर्बेरियम क्या होता है, जहां पर आप जानते हो कि ड्राइड प्रेसर्ड जो भी प्लांट स्पेसिमेन होते हैं उनको अपन कागज की सीट होती है उनको अपन पॉइजनिंग करके लेबलिंग करते हैं, साइड में अपन उसको पूरा डिस्क्रिप्शन लिखते हैं, common name, botanical name, family, clear, name of herbaria, date, ये अपन लिखते हैं। लेकिन ऑथर नेम ये भी लिख देते हैं, लेकिन आ, मतलब जो उसकी हाइट क्या है प्लांट की, ऐसा कोई अपन नहीं लिखते हैं वहां पर। क्लियर। जो क्वेश्चन बहुत बार NEET से दो बार क्वेश्चन आ चुके हैं वहां से, तो आप समझ रहे हैं कि हर्बेरियम, हर्बेरियम जो है पादपालय, तो हर्बेरियम यहाँ पर आपका होगा कि it is a place where, NEET 2013 में भी हर्बेरियम का क्वेश्चन था, यहाँ पर शायद मेरे हिसाब से मिसमैच है वो, तो हर्बेरियम का क्वेश्चन था NEET 2000 की। आप क्विक रेफरल, क्या आपको तुरंत टैक्सोनॉमिक इंफॉर्मेशन कौन उपलब्ध कराता है, वर्गीय के अध्ययन में तुरंत सहायता साधन क्या है, क्विक रेफरल, वो हर्बेरियम है। और फिर 16 के अंदर फिर क्वेश्चन आता है कि हर्बेरियम के अंदर जो साइड में कॉलम लिखते हैं उसमें क्या क्या नहीं लिखते हैं, तो हाइट नहीं लेते हैं उसके अंदर, बाकी name of herbaria, botanical name, common name, English name, author name और डेट, ये सारा अपन लेते हैं। क्लियर। तो आप समझ रहे हैं कि वो क्वेश्चन शायद यहाँ से एक दो क्वेश्चन है नहीं इसके अंदर, तो वो भी डिस्कस कर दिया आपको मैंने। तो आप समझ रहे हैं कि it is a place where dried pressure plant specimen mounted in sheet are kept, तो ये हर्बेरियम हो जाएगा, थर्ड से कनेक्ट हो जाएगा। फिर आप कहते हो कि म्यूजियम क्या होता है, तो it is a place having a collection of preserved, आप जानते हो कि SOLUTION में, कंटेनर में, जार में जो फॉर्मेलिन होता है उसमें आप प्लांट एनिमल स्पेसिमेन को रखते हो, डेड को, तो ये म्यूजियम का फर्स्ट आपका हो जाएगा। फिर आप कहते हो कि भी की, की का क्या होगा, तो की क्या है, ये आप जानते हो कि की यहाँ पर a booklet containing a list of character and their alternate which are help identification of various taxa. Clear. और catalogue, catalogue a list that enumerate meth methodically all the species found in area with brief description adding identification, तो ये आपका क्या हो जाएगा, कैटलॉग का हो जाएगा। अब देखो अकॉर्डिंग this question first ये हर्बेरियम में क्या थर्ड, तो ये थर्ड हो गया। फिर आप जानते हैं कि बी की, की तो की में आपका फोर, तो ये बी में फोर हो गया, क्लियर। और सी, सी में आपका फर्स्ट हो गया, और डी, डी में, सी में आपका फर्स्ट और डी में क्या आपका क्या हो गया, सेकंड हो गया। तो according this answer will be second, clear. Next, sorry, next question number 170, winged pollen grain are present in. तो आप जानते हो कि, अ, सल्फर वर्षा, और आप जानते हो कि यहाँ पर, अ, पूरे जिम्नोस्पर्म में एनिमोफिली वायु परागण होता है, तो बहुत ज़्यादा अमाउंट में, अ, ड्राई और लाइट वेट जो पोलन ग्रेन होते हैं वो एयर में अपने मात्रे की हवा में उड़ते हैं, तो वो विंग्ड फॉर्म में होते हैं ताकि वहाँ पोलन चैम्बर में आ जाए वो। तो winged pollen grain are present in, तो यहाँ पर आपका होगा मैंगो नहीं, साइकस, पाइनस, स्पेशली पाइनस, तो करेक्ट आंसर आपका होगा second. Next question number 171, after karyogamy followed by meiosis spore are produced exogenously in. निम्नलिखित में से किसमें केंद्रक संलयन तथा अर्धसूत्री विभाजन के पश्चात बीजाणु बहिर्जात में उत्पन्न होते हैं? आपको पता है कि फंजाई में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की तीन स्टेप होती है। फर्स्ट स्टेप आपकी होती है प्लाज्मोगेमी, प्लाज्मोगेमी। सेकंड आपकी स्टेप होती है कैरियोगेमी, कैरियोगेमी होती है। थर्ड आपकी स्टेप होती है मियोसिस, क्लियर। तो प्लाज्मोगेमी होती है, कैरियोगेमी होती है और मियोसिस होता है, क्लियर है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप जानते हो गैमेट सेल का जो फ्यूजन होता है, तो जानते हो कि जो फाइकोमाइसिस में तुरंत प्लाज्मोगेमी तुरंत कैरियोगेमी होता है, लेकिन जो एस्को और बेसिडियो है plasmogamy fusion of vegetative cell होता है, then dikaryophase dikaryon बन जाता है, कई देर तक चलता है, फिर कैरियोगेमी, फिर मियोसिस होता है। तो एस्कोमाइसिटीज में तो एस्कोगोनियम एस्कस बनता है, एस्कोगोनियम एस्कस के इनसाइड ही कैरियोगेमी, इनसाइड ही मियोसिस होता है, और एस्कस में एस्कोस्पोर बनते हैं। लेकिन बेसिडियोमाइसिटीज में क्या होता है, कैरियोगेमी के बाद जो मियोसिस के बाद जो बेसिडियोस्पोर होते हैं वो एक्सोजिनसली अरेंज होते हैं, तभी क्लब फंजाई होते हैं। इनमें एंडोजिनसली, इसमें एक्सोजिनसली अरेंज होते हैं, इनको अपन क्लब फंजाई बोलते हैं बेसिडियम पर। तो ये आप जानते हो कि, अ, केंद्रक संलयन तथा अर्धसूत्री विभाजन के पश्चात बीजाणु बहिर्जात में किसमें बनेंगे, तो आप जानते हो कि एस्को में तो अंतर्जात, ये एंशिएंट लाइन दे रखी है, और एस्को में अंतर्जात और बेसिडियो में बहिर्जात, क्लियर। तो यहाँ बेसिडियो का मेंबर एगेरिकस आ गया फर्स्ट मशरूम, तो आंसर will be first. बाकी आप जानते हो कि सैक्रोमाइसिस ये तो ईस्ट है, एस्को का मेंबर है, अल्टरनेरिया जहां सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ज्ञात ही नहीं है, न्यूरोस्पोरा ये भी एस्को का मेंबर है, तो according this answer will be first.
Question number 172, oxygen is not produce during photosynthesis. भाई ये बार बार मैं कह रहा हूं, आपका क्वेश्चन आया कि भाई जो बैक्टीरिया होते हैं तो बैक्टीरिया फोटोसिंथेसिस बैक्टीरिया के फोटोसिंथेसिस में ओटीओल नहीं होती है क्योंकि उनमें hydrogen electron donor water use ही नहीं होता है, पीएच सेकंड नहीं होता, वाटर स्प्लिटिंग कॉम्प्लेक्स ही नहीं बनता है। क्लियर। तो उन्होंने नॉन ऑक्सीजनिक फोटोसिंथेसिस शो किया था बैक्टीरिया ने, ग्रीन सल्फर और पर्पल सल्फर बैक्टीरिया ने। क्लियर। तो यहाँ पर आप फर्स्ट टाइम जानते हो कि बीजीए ने तो ऑक्सी फोटोसिंथेसिस स्टार्ट कर दिया, नोस्टोक एनाबीना ने तो, तो आप जानते हो कि साइकस ये तो करता है, कारा करता है, नोस्टोक भी ऑक्सीजनिक करता है, पर ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया जिसमें नॉन ऑक्सीजनिक होता है, ऑक्सीजनिक नहीं होता है, क्योंकि यहाँ हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन डोनर के रूप में एच टू एस या अदर इनऑर्गेनिक कंपाउंड यूज होता है, आ, क्योंकि इनमें थाइलेकोइड नहीं होती, पीएच सेकंड नहीं होता है। क्लियर। तो according this question answer will be 4। Next question number 173, which of the following statement is correct? कौन सा कथन सही है? हॉर्सटेल आर जिम्नोस्पर्म, हॉर्सटेल अनावृत बीजी है, हॉर्स गलत बात होगी, टेरिडोफाइट है हॉर्सटेल तो इक्विसिटम हॉर्सटेल है, टेरिडोफाइट्स है ना। क्लियर। उसके बाद stem are usually unbranched in both Cycas and Cedrus, गलत बात हो गई क्योंकि साइकस में तो अनब्रांच है लेकिन सिड्रस में ब्रांच्ड है। क्लियर। सिड्रस और पाइनस में ब्रांच्ड है, साइकस में अनब्रांच्ड है, साइकेडल्स में। Clear. Selaginella is heterosporous while Salvinia, गलत बात, साल्विनिया भी हेटेरोस्पोरस है। सिलेजिनेला, साल्विनिया, एजोला, मार्सिलिया, ये आपके क्या है, हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट है। सिलेजिनेला तो लाइकोप्सिडा, बाकी आपके फर्न ही है, एजोला, साल्विनिया, मार्सिलिया, तो ये चार आपके हैं हेटेरोस्पोरस, तो ये भी आपका रॉन्ग हो गया। Ovule are not enclose by ovary wall in gymnosperm, gymnosperm में ओवरी वाल नहीं होती है, नेक्ड ओव्यूल होते हैं। क्लियर। तभी तो फ्रूट वॉल नहीं बनती है। क्लियर। तो डायरेक्ट सीड बनते हैं ओनली। क्लियर। तो ये आपका करेक्ट स्टेटमेंट है। तो according this question answer will be 4। Clear. Question number 174, select the wrong statement, गलत कथन को चुनिए। Pseudopodia are locomotory and feeding structure in sporozoans. आपको पता है कि यूनिसेलुलर जो प्रिमिटिव एनिमल्स है प्रोटोजोन्स, जो प्रोटिस्टा में से बिलोंग करते हैं, प्रोटोजोन्स के चार ग्रुप हैं। प्रोटोजोन्स में आपके आते हैं सीलेटेड प्रोटोजोन्स, प्रोटोजोन्स में आपके आते हैं अमीबॉइड प्रोटोजोन्स। क्लियर। और इसमें अपन बात करें कि जो फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन्स होते हैं, फ्लैजिलेटेड प्रोट्रिफेनोसोमारी, लेकिन जो स्पोरोजोन है completely group of endoparasite, sporozoan में जो 100% पैरासाइट एंडोपैरासाइट होते हैं पूरा ग्रुप ही, तो उनमें कोई लोकोमोटरी ऑर्गन नहीं होता है और ना ही कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल होती है। तो यहाँ पर पहला स्टेटमेंट ही है pseudopodia are locomotory and feeding structure in sporozoan, 100% wrong हो गया। बाकी mitochondria are the power house of the cell in all kingdom except Monera. हाँ, प्रोकैरियोटिक सेल को छोड़ने के बाद जो यूकैरियोटिक, चाहे वो फंजाई हो, चाहे प्लांट हो, चाहे एनिमल हो, सभी लिविंग यूकैरियोटिक सेल्स में माइटोकॉन्ड्रिया क्या होता है, प्रेजेंट होता है।
Correct statement है। Mushroom belong to basidiomycetes, correct है। Cell wall present in member of fungi and plantae, correct है। सेल वॉल फंजाई में चाहे काइटिन की हो नॉन सेलुलोजिक, लेकिन दोनों में सेल वॉल तो प्रेजेंट है ना, तो करेक्ट है। तो according this question answer will be first. अच्छा क्वेश्चन आया था एनसीईआरटी से 174। और then next question number 175, which of the following organism are known as chief producer of ocean. Bar bar question आ चुका है, क्लियर। तो चीफ प्रोड्यूसर कौन है ओशियन का? क्राइसोफाइट्स, डायटम। मैंने बताया था फाइटोप्लैंक्टन जो पैसिवली मूव करते हैं वाटर करंट के साथ, तो पहले क्वेश्चन में डिस्कस हो चुका है। तो डायटम क्योंकि ये नॉन मोटाइल, ये जो बिल्कुल माइक्रोस्कोपिक सेल होती हैं और वाटर सरफेस पे पैसिवली वाटर करंट फ्लो करती है, फाइटोप्लैंक्टन मैक्सिमम सनलाइट को कैप्चर करती हैं। तो chief producer of sea diatom, chrysophytes भी बोलते हैं इनको कई जगह, क्राइसोफाइट भी पहले क्वेश्चन आया था, क्लियर। तो ये आपका answer will be third. Next question number 176, last question भी है। Ciliate differ from all other protozoan, ciliated और अदर से कैसे भिन्न, फ्लैजिलेटेड से कैसे, स्पोरोजोन से क्या रखने में भिन्न है? तो using pseudopodia for capturing prey गलत हो जाएगा, अमीबॉइड करते हैं ऐसा। Having two type of nuclei, हाँ न्यूक्लियर डायमॉर्फिज्म उनमें पाई जाती है, मैक्रो न्यूक्लियस और माइक्रो न्यूक्लियस दो होते हैं। तो ये आपका करेक्ट आंसर है, इसका आंसर ये सेकंड ही होगा, आंसर सेकंड। बाकी देखो contractile vacuole for remove excess water correct है, ये तो कुछ फ्लैजिलेटेड में होती है, अमीबा में भी होती है। यूजिंग फ्लैजिला फॉर लोकोमोशन, तो गलत बात है, सिलेटेड में फ्लैजिला कैसे होगा? तो उसमें दो टाइप के न्यूक्लियस होते हैं, आंसर विल बी सेकंड। इसके अलावा देखो मैं आपसे बात करना चाहता हूँ स्टूडेंट की, बहुत अच्छे से आप एनसीईआरटी उन पॉइंट्स पर बहुत ज्यादा ध्यान दें जहां से क्वेश्चन बहुत ज्यादा आते हैं। और मैं आपसे कहना चाहता हूं कि प्रॉपरली एनसीईआरटी को फ्लो में पढ़ें। और एक क्वेश्चन हर्बेरियम सीट का जो NEET 2013 में आया था, क्विक रेफरल सिस्टम वाला, और एक 16 में आपका जो री आई PMT हुई थी उसमें क्वेश्चंस थे, उसमें आपका था कि जो कॉलम लिखते हैं उसमें क्या नहीं लिखते हैं अपन, तो वो भी क्वेश्चन आप डिस्कस कर लें। Thank you very much. और आप नेक्स्ट हम प्लांट मॉर्फोलॉजी एनाटॉमी का वीडियो आपके सामने डालेंगे, फिर एम्ब्रियोलॉजी, फिर फिजियोलॉजी और, और सारे टॉपिक्स अपन CLC आपको करवाएगी बहुत अच्छे से। इसके साथ एनसीईआरटी को पढ़ें पोज करके बार बार, और इसके बाद हम इसके आपको पीडीएफ फाइल भी उपलब्ध कराएंगे। Thank you very much.